हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? गुड इवनिंग सभी को। तो आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। हाँ, तो आज का दिन बहुत ही शुभ दिन है और आज की क्लास में हम यहाँ पर करने वाले हैं CTET second paper का एसएसटी, और ये आपका जो है पूरी एनसीईआरटी का निचोड़ है। इस वीडियो के अंदर केवल एक वीडियो के अंदर जो है आपकी कंप्लीट एसएसटी यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी। इसके अंदर आपका संपूर्ण इतिहास रहेगा, संपूर्ण भूगोल रहेगा और संपूर्ण आपका पॉलिटी, जिसको हम नागरिक शास्त्र कहते हैं, सिविक्स भी कहते हैं, तो तीनों सब्जेक्ट आपके रहेंगे और कंप्लीटली आपके पॉइंट टू पॉइंट एक एक पॉइंट, मतलब यह है कि ये कुल मिला के आपकी ऐसी मैराथन क्लास है एसएसटी के, इससे बाहर जो है आपके बच के नहीं जा सकता प्रश्न। पूरे आपके जितने 40 नंबर का जो एसएसटी एनसीईआरटी वाला पोर्शन आता है वो कंप्लीटली आपका इस वीडियो के अंदर से फंसेगा, ये बिल्कुल गारंटी के साथ मैं आपको कह सकता हूँ, इससे बाहर बच के आपका नहीं जाएगा। तो बहुत ही ज़बरदस्त ज़बरदस्त क्लास होने वाली है, तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और जो लोग भी नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन दबा लेना क्योंकि आने वाली वीडियोस ताकि आपको मिलती रहे। इसके अलावा प्रीवियस क्वेश्चन पेपर भी हम कर रहे हैं, वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, वो आप देख सकते हैं वहाँ पे जाके। तो चलिए शुरू करते हैं। जो लोग लाइव आ चुके हैं एक बार मुझे कमेंट करके बता दो वॉइस वगैरह क्लियर है और आप तक बिल्कुल ठीक से पहुंच रही है। सच में यहीं से आएगा आपके, खुद आप अभी पढ़ेंगे और अभी आपको समझ में आ जाएगा। सच में नहीं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट इसी में से आएगा, इससे बाहर आपका जा ही नहीं सकता। ये आपका बिल्कुल जो एनसीईआरटी की किताबें हैं उसके अंदर से एक एक पॉइंट उठा करके आपके एक एक पॉइंट करके नोट्स बनाए हैं। अभी जो हम करने वाले हैं वो मैं आपको दिखा दूं। मैं अपने हैंड रिटन लिखे हुए, अपने हाथ से लिखे हुए जो नोट्स हैं वही आपको यहाँ पर जो है मैं आपके सामने करने वाले हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर इस तरह से जो है मैंने पूरे हाथ से एक एक लाइन लिखी है, तो इससे बाहर कैसे जा सकता है, बिल्कुल नहीं जा सकता आपका, ठीक है। यहाँ पर जो है एक एक पॉइंट को डिस्कस आज हम करने वाले हैं। उसके अलावा नोट्स पढ़ना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, तो जिन लोगों ने नोट्स नहीं लिखे लिए हैं अभी तक के, तो नोट्स ज़रूर ले लेना सब लोग, क्योंकि नोट्स के बिना आपका थोड़ा सा डगमगा सकते हो, क्योंकि लास्ट टाइम में रिवीजन करना है, अब उतना टाइम बचा नहीं है कि हम किताबें पढ़ें दस बीस, और बहुत बड़ी बड़ी किताबें पढ़ने का टाइम बिल्कुल भी नहीं बचा है। तो सिर्फ आपके साथ सामने एक ही चीज़ है जो है कि आपका निचोड़ का नोट्स। तो इसके अंदर जो है आप दो दिन के अंदर आप पूरे नोट्स कंप्लीटली पढ़ सकते हैं और बहुत अच्छे नंबर आपके आ जाएंगे। तो ये नोट्स ज़रूर ले लेना। इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज आपको करना होगा eight five three two eight five double five zero three, और आपको सारे नोट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अभी नोट्स लें क्या सर? हाँ बिल्कुल अभी ले लो नोट्स और बिल्कुल जो है उसको पढ़ दो, दो तीन दिन के अंदर अंदर बहुत अच्छे आपके नंबर आ जाएंगे। और इस पर जो है फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट भी मैंने कर दिया है आप सब लोगों के लिए, ताकि सभी लोग पढ़ पाएँ। तो अभी फर्स्ट पेपर के आपके केवल दो सौ रुपये में आपको जो है सारे सब्जेक्ट के नोट्स मिल जाएंगे, और अगर आप दोनों लेते हैं फर्स्ट और सेकंड दोनों पेपर के, तो आपको तीन सौ रुपये में दोनों सब्जेक्ट के मिल जाएंगे।
ठीक है। तो आपके लिए यहाँ पर जो है डिस्काउंट भी बहुत ज़्यादा कर दिया है, तो सभी लोग ले सकते हैं और पढ़ें इसको, और सभी लोग ले लें। थोड़ा सा रिस्क मत लो, क्योंकि यहाँ पर आपने किताबें भी खरीदी होंगी, आपके घर में 10-20 किताबें तो सीटेट की पड़ी होंगी, तो 300-400 रुपए की तो एक किताब भी आती है, मतलब 3-4 हज़ार की तो किताबें आप खरीद चुके होंगे। तो यहाँ 100-200 रुपये के लालच में आके आप जो है अपनी तैयारी को मिस मत करो। सभी लोग नोट्स लेके और इसको एक बार पढ़ डालो फटाफट से, ठीक है। अब तो 3-4 दिन 5 दिन बचे हैं आपके सामने, तो ज़्यादा रिस्क मत लो और सभी लोग जो है बिल्कुल जुट जाओ इसमें। चलिए शुरू कर लेते हैं फिलहाल हम क्लास को। तो देखिए यहाँ पर जो है हम बिल्कुल जो है एनसीईआरटी को जो पढ़ने वाले हैं वो चैप्टर वाइज और बिल्कुल कक्षा वाइज पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले जो हम यहाँ पे शुरू कर रहे हैं वो कर रहे हैं भूगोल, ठीक है। यहाँ पर जो है ज्योग्राफी हम स्टार्ट कर रहे हैं सबसे पहले, फिर उसके बाद में इतिहास करेंगे और आपका जो है पॉलिटी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एनसीईआरटी की किताब में जो चैप्टर्स दिए गए हैं उस चैप्टर के हिसाब से जो है यहाँ पर मैंने नोट्स बनाए हैं खुद से लिख करके, तो इसको हम यहाँ पे समझते हुए चलेंगे और एक एक लाइन को आप जो है इसको नोट्स में तो आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी जब आप नोट्स परचेज करेंगे, बाकी समझते हैं इसको यहाँ पर, ठीक है, सारी चीज़ों को। चलिए, तो जो सबसे पहला जो हाँ हमारा चैप्टर है उसका नाम है आपका सौरमंडल में पृथ्वी, ठीक है, और जो हमारी किताब का नाम है वो है पृथ्वी हमारा आवास, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर जो पॉइंट हैं उनको ध्यान में रखते हुए चलेंगे। सबसे पहला पॉइंट है आपका सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले विभिन्न ग्रहों, क्षुद्र ग्रहों, धूमकेतु, उल्काओं तथा अन्य आकाशीय पिंडों के समूह को सौरमंडल यानी कि सोलर सोलर सिस्टम कहते हैं। <clears throat> सौरमंडल में सूर्य का प्रभुत्व है, क्योंकि सौरमंडल निकाय के द्रव्य का लगभग निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे द्रव्य सूर्य में निहित है। उसके अलावा दूसरा पॉइंट है आपका यहाँ पर सौरमंडल, सौरमंडल की समस्त ऊर्जा का स्रोत भी सूर्य ही है। मतलब हमारे सौरमंडल में जितनी ऊर्जा है उसका जो स्रोत है ऊर्जा का वो सूर्य से ही सबको ऊर्जा मिलती है। आगे बढ़ेंगे हम और सूर्य के बारे में जितनी भी जानकारी है वो सारी पढ़ेंगे, क्योंकि एक एक पॉइंट लिखा है और आपके प्रश्न में कोई सा भी पॉइंट पूछ सकते हैं। बिल्कुल, सूर्य जो है वो सौरमंडल का प्रधान है। यह हमारी मंदाकिनी दुग्ध मेखला के केंद्र से लगभग तीस हजार प्रकाश वर्ष की दूरी पर एक कोने में स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है आपका सूर्य दुग्ध मेखला मंदाकिनी के केंद्र के चारों ओर 250 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से परिक्रमा कर रहा है। इसका परिक्रमण काल 25 करोड़ वर्ष है। ध्यान से देखो इसको कि मंदाकिनी जो है वो कितनी बड़ी होगी, मतलब कि उसको एक चक्कर लगाने में 25 करोड़ साल लग जाएंगे। देखो यहाँ पे ये बहुत इंटरेस्टिंग भी है, जो हमारा भूगोल होता है ना वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है, इसमें इतने अच्छे अच्छे फैक्ट्स देखने को मिलते हैं, मज़ा आता है, जिसे हम ब्रह्मांड वर्ष कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये प्रश्न अगर आपसे पूछ ले कि ब्रह्मांड वर्ष कितने सालों का होता है तो आप सब लोग बता पाएंगे ना अच्छे तरीके से, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न नहीं अगले पॉइंट पर।
अगला पॉइंट है, सूर्य अपने अक्ष पर पूरब से पश्चिम की ओर घूमता है। इसका मध्य भाग 25 दिनों में व ध्रुवीय भाग 35 दिनों में एक घूर्णन करता है। ठीक है, इसकी अपनी घूर्णन की जो स्पीड है और टाइम है आपका। अगला पॉइंट आपका यहाँ पर, सूर्य एक गैसीय गोला है जिसमें हाइड्रोजन इकहत्तर प्रतिशत, हीलियम जो है वो छब्बीस पॉइंट पाँच प्रतिशत और आपका अन्य तत्व जो है वो दो पॉइंट पाँच प्रतिशत होता है। सूर्य का केंद्रीय भाग क्रोड कहलाता है, तो इसको भी ध्यान में रखेंगे, क्रोड कहलाता है, और जिसका ताप 1.5 गुणा 10 की घात 7 सेंटीग्रेड होता है। मतलब इसको अगर आप देखेंगे तो ये आपका जो है इस तरह से लिखा जाएगा इतना। अब ये 1 2 3 4 5 6 और पॉइंट हटेगा तो ये, तो इस तरह से देख सकते हैं आप कितना ज़्यादा डिग्री में इसका तापमान होता है। और सूर्य की जो बाहरी सतह है, ये तो अंदर का तापमान है, जो उसकी सबसे बाहर की परत है उसका तापमान आपका 6000 सेंटीग्रेड होता है। अगर हम पृथ्वी की बात करें तो हमारी पृथ्वी पर मैक्सिमम तापमान कितना होता है, 40 चला जाता है, 40 डिग्री सेंटीग्रेड चला जाता है, या 45 चला जाता है, या बहुत ज़्यादा जो गर्म स्थान है वहाँ पे 55 चला जाएगा। तो हम जो है 40 डिग्री सेंटीग्रेड में मरने की हालत में आ जाते हैं कि बिल्कुल जो है हम जो है मतलब हमें सांस लेना मुश्किल हो जाता है, हमें एसी की ज़रूरत पड़ने लगती है, ये वो। अब सोचो साठ हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड तापमान है सूर्य की बाहरी सतह का, तो कितना ज़्यादा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है आपका, सूर्य की दीप्तिमान सतह को प्रकाश मंडल कहते हैं। अगला पॉइंट है, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के दिखाई देने वाले भाग को सूर्य किरीट यानी कि कोरोना कहते हैं। सूर्य किरीट एक्सरे उत्सर्जित करता है, इसे सूर्य का मुकुट कहा जाता है। और सूर्य की जो उम्र है वो पाँच मिलियन, पाँच बिलियन वर्ष है, यानी कि सूर्य पाँच बिलियन वर्ष से हमें और पूरे ब्रह्मांड को ऊर्जा देता आ रहा है। और भविष्य में जो सूर्य द्वारा ऊर्जा देते रहने का समय है दस की ग्यारह, दस की घात ग्यारह वर्ष है, लगभग मेरे ख्याल से एक हज़ार बिलियन वर्ष बैठेगा ये, अगर हम इसको देखेंगे तो ध्यान से, अगर इसके आगे ज़ीरो लगा के वो आप लोग देख लेना। आगे बात करें तो सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में 8 मिनट और 16 सेकंड, 16.6 है, तो 16 सेकंड का समय लगता है। आगे बात करें यहाँ पर अगले पॉइंट की, सौर ज्वाला को उत्तरी ध्रुव पर ओरोरा बोरियालिस और दक्षिणी ध्रुव पर ओरोरा ऑस्ट्रेलियस कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। सर का नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, लेने हैं तो ले लीजिए सभी। हाँ, और अब क्लियर दिख रहा है, क्लियर दिखेगा अगर आप 240 या 360 पे करके देखेंगे तो क्लियर दिख जाएगा। <clears throat> देखो आगे बढ़ते हैं हम। अगला पॉइंट है यहाँ पर आपका, सूर्य का व्यास तेरह लाख हजार, तेरह लाख बयानवे हजार किलोमीटर है, जो पृथ्वी के व्यास का लगभग 110 गुना है। अगला पॉइंट आपके सामने है और वो ये है कि सूर्य हमारी पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है और पृथ्वी को सूर्यताप का दो अरबवा भाग मिलता है। देखो ध्यान से देखेंगे, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सूर्य पृथ्वी की तुलना में कितना बड़ा है, तो तेरह लाख गुना बड़ा है पृथ्वी से। और उसका जो है, जो <clears throat> सूर्य का जो ताप है, जैसे कि हमने अभी बात की थी कितना है, छः हज़ार सेंटीग्रेड, तो वो बाहरी सतह का है, तो उसका हमें कितना मिल रहा है, दो अरबवा भाग उसका पृथ्वी को मिलता है। अब बात करते हैं यहाँ पर हम सौरमंडल में, सौरमंडल के पिंड। तो परंपरागत ग्रह कौन कौन से हैं आपके? बुध है, शुक्र है, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण एवं वरुण। और बौने ग्रह कौन कौन से हैं आपके? प्लूटो है, चे, चेरोन है, सेरस है और two thousand three U three U B और तीन सौ तेरह, ठीक है। अब बात करते हैं ग्रहों की विशेषताओं की, तो एक एक ग्रह के बारे में बात करेंगे। ग्रहों से काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं आपके, तो इसको ध्यान से सब लोग पढ़ते चलेंगे, ठीक है। देखिए, हाँ एक मिनट में कमेंट्स भी देख रहा हूँ आपके बीच बीच में, ठीक है, तो इसलिए बीच बीच में मैं कभी कभी रुक सकता हूँ एक दो सेकंड के लिए। चलिए, नोट्स कैसे डाउनलोड करें? नोट्स के लिए आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, मैंने व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है, कमेंट में भी, और आपका जो है थंबनेल के ऊपर भी लिखा हुआ है, तो देख सकते हैं। देखिए, बुध के बारे में बात करें, यह सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह है। यह सबसे छोटा ग्रह है जिसके पास कोई उपग्रह नहीं है। यह सूर्य की परिक्रमा सबसे कम समय में पूरी करता है, अर्थात यह सौरमंडल का सर्वाधिक कक्षीय गति वाला ग्रह है, ठीक है। आगे बात करें इसके बारे में, तो अगला पॉइंट है आपका, इसका तापांतर सभी ग्रहों से अधिक 600 सेंटीग्रेड है। इसका तापमान रात में माइनस एक सौ तिहत्तर सेंटीग्रेड हो जाता है और दिन में 427 सेंटीग्रेड हो जाता है। सोचो अगर पृथ्वी पर जो है हम 42, अगर ये 100 ये हटा भी दिया, 42 सेंटीग्रेड में कितनी गर्मी होती है, तो इसका तापमान 427 सेंटीग्रेड हो जाता है दिन में। अब आगे बढ़ते हैं और शुक्र के बारे में बात करते हैं। यह पृथ्वी का निकटतम सबसे चमकीला एवं सबसे गर्म ग्रह है। यह शाम में पश्चिम दिशा में और सुबह में पूरब दिशा में आकाश में दिखाई पड़ता है, इसलिए इसे सांझ का तारा या भोर का तारा कहते हैं। अगला पॉइंट है इसके बारे में, यह अन्य ग्रहों के विपरीत दक्षिणाव्रत क्लॉकवाइज चक्रण करता है और इसे पृथ्वी का भागनी ग्रह कहते हैं। यह घनत्व, आकार एवं व्यास में पृथ्वी के समान है। तो अगर आपसे पूछा जाए प्रश्न कि पृथ्वी के जैसे दिखने वाला ग्रह कौन सा है, तो शुक्र ग्रह है। इसके पास कोई अपना उपग्रह नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ पर बृहस्पति ग्रह की, ठीक है। तो यहाँ पर बात करें, यह सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। इसे अपनी ध्रुव पर, धुरी पर चक्कर लगाने में 10 घंटे यानी कि सबसे कम और सूर्य की परिक्रमा करने में 12 वर्ष लगते हैं। इसका उपग्रह गैनीमीड सभी ग्रहों में सबसे बड़ा है। इसका रंग पीला है। किसका रंग? उपग्रह का रंग पीला है, बृहस्पति का नहीं, ध्यान से देखेंगे, ठीक है। अगले पॉइंट पे आते हैं और मंगल ग्रह के बारे में बात करते हैं। इसे लाल ग्रह भी कहा जाता है। इसका रंग लाल आयरन ऑक्साइड के कारण होता है। तो प्रश्न ये पूछा जाता है, पहले भी पूछा जा चुका है कि मंगल ग्रह का रंग जो है वो लाल क्यों होता है, तो वो लाल होता है आयरन ऑक्साइड के कारण, ठीक है। <clears throat> गुड इवनिंग सर, मेरा पेमेंट कट चुका है, पेंडिंग में चला गया है, अब क्या करूँ? वेट कर लो, पेंडिंग वाला तो आ जाता है, दो तीन मिनट या जितना भी थोड़े टाइम में हो जाएगा वो, ठीक है। चलिए आगे बात करें तो यहाँ पृथ्वी के समान दो ध्रुव हैं तथा इसका कक्षा कक्षातली 25 डिग्री के कोण पर झुका हुआ है। इसके कारण यहाँ पृथ्वी के समान ऋतु परिवर्तन होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है यहाँ पर आपका, इसके दिन का मान एवं अक्ष का झुकाव पृथ्वी के समान है, ठीक है। पृथ्वी के समान कैसे है? लगभग में है, पूरा नहीं है। यहाँ पर इसका झुकाव जो है 25 डिग्री है और जो पृथ्वी का झुकाव होता है वो साढ़े तेईस डिग्री होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये पॉइंट हो गया हमारा। यह धुरी अपनी धुरी पर 24 घंटे में एक चक्कर लगाता है, तो इसका परिक्रमा काल भी जो है लगभग बराबर ही है किसके? पृथ्वी के। लेकिन सूर्य की परिक्रमा करने में इसे छह सौ सतासी दिन लगते हैं, ये जबकि पृथ्वी से डबल है लगभग, है ना। तो यहाँ पर जो है पृथ्वी पर दो साल हो जाएंगे और वहाँ पे एक ही साल होगा। कहाँ पर? मंगल ग्रह पर एक साल होगा और पृथ्वी पर दो साल हो जाएंगे तब तक। तो इस इसके दो उपग्रह हैं, उनका नाम है आपका फोबोस और डीमोस, ठीक है। एक बोल रहे थे कि हमें ग्रहों को पढ़ना है, बिल्कुल पढ़ना है भाई, ग्रहों से तो प्रश्न आ चुके हैं, हमने प्रीवियस पेपर नहीं पढ़े थे अभी, हम कल परसों प्रीवियस पेपर कर रहे थे, उसमें ग्रहों से पूछे गए हैं प्रश्न। देखो यहाँ पर बात करें तो शनि के बारे में पढ़ें, यह आकार में दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। दूसरा पॉइंट है, इसके तल के चारों ओर वलय यानी कि मोटी प्रकाश वाली कुंडली का होना इसकी मुख्य विशेषता है, यानी कि इसके चारों तरफ हमें जो है रिंग्स दिखाई देते हैं। इन वलयों वलय की संख्या सात होती है, यानी कि सात रिंग होते हैं। ये ये आकाश में पीले तारे के समान दिखाई पड़ता है। आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर, शनि का सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है, जो सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। यह आकार में बुध के बराबर है। आगे बढ़ते हैं, इसका घनत्व सभी ग्रहों एवं जल से भी कम है, यानी इसे जल में रखने पर तैरने लगेगा। वाह, कितनी इंटरेस्टिंग बात ये तो मुझे भी देखो कितनी इंटरेस्टिंग बात लगी है ये। मतलब ये जो शनि ग्रह है, ये शनि ग्रह इतना हल्का है कि अगर इसको हम हम लाके अपने पृथ्वी के समुद्र में डाल दें तो ये समुद्र के अंदर ही नहीं जाएगा, ये उसके ऊपर पानी के ऊपर नाव की तरह जैसे प्लास्टिक की गेंद तैर, तैरने लगती है, ऐसे तैरने लग जाएगा। इतना इतना हल्का है ये ग्रह, ये कह रहे हैं, ठीक है। तो कितनी इंटरेस्टिंग बात है देखो कि इस ग्रह को अगर हम जल से भी कम है इसका घनत्व, अगर इसे जल में रखेंगे तो ये तैरने लगेगा, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अरुण के बारे में पढ़ते हैं। यूरेनस जिसको कहते हैं हम, ये आकार में तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसका तापमान लगभग माइनस दो सौ पंद्रह सेंटीग्रेड है। इसकी खोज सत्रह सौ इक्यासी में विलियम हर्शेल द्वारा की गई थी। इसके चारों ओर नौ वलयों में से पांच वलयों का नाम अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा और एप्सिलॉन है, ठीक है।
तो इसके चारों तरफ जो है जितने कितने कुंडल होते हैं आपके, नौ होते हैं, और शनि के कितने होते हैं, सात होते हैं। ठीक है, चलिए, यह अपने अक्ष पर पूरब से पश्चिम की ओर दक्षिणावर्त घूमता है, जबकि अन्य ग्रह पश्चिम से पूरब की ओर वामावर्त घूमते हैं। यहाँ सूर्योदय पश्चिम की ओर से होता है और सूर्यास्त पृथ्वी की ओर होता है, क्योंकि ये उल्टा घूम रहा है। तो उसके बाद इसके सभी उपग्रह की उपग्रह भी पृथ्वी के विपरीत दिशा में परिभ्रमण करते हैं। अगला पॉइंट है इसके बारे में, यह अपनी धुरी पर सूर्य की ओर इतना झुका हुआ है कि लेटा हुआ सा दिखलाई पड़ता है, इसलिए इसे लेटा हुआ ग्रह भी कहा जाता है। तो अगर आपसे पूछ ले लेटा हुआ ग्रह किसे कहा जाता है, तो याद रहेगा आपको किसका कहा जा रहा है, अरुण को कहा जा रहा है। ठीक है, यूरेनस को कहा जा रहा है लेटा हुआ ग्रह। समझ में आई? चलिए आगे बात कर रहे हैं, इसका सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, टाइटेनिया है। अब अगले ग्रह पर आ जाते हैं हम, वरुण। वरुण के बारे में पढ़ते हैं। इसकी खोज 1846 ईस्वी में जर्मन खगोलज्ञ जॉन गा, जॉन गाले ने की थी। नए नई खगोलीय व्यवस्था में यह सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह है। यह हरे रंग का ग्रह है। इसके चारों ओर अति शीतल मीथेन के बादल छाया हुआ है और इसीलिए हरा दिखता होगा गैस की वजह से। अब बात करते हैं हम सबसे प्यारे ग्रह के बारे में, जो कि हमारा ग्रह है पृथ्वी। तो यहाँ पे बात करते हैं, पृथ्वी आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। पृथ्वी का अक्ष अपन उसके कक्षा तल पर बने लंब से साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है। दूसरे शब्दों में कहें तो पृथ्वी का अक्ष पृथ्वी की कक्षा तल से साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाता है। इसको समझता हूं मैं आपको, समझाता हूं मैं आपको। देखो, ये होता है अक्ष बिल्कुल सीधा, और यहाँ पे बात करें तो जो पृथ्वी है वो पृथ्वी बिल्कुल सीधी नहीं है, इस प्रकार से पृथ्वी नहीं होती। पृथ्वी का क्या होता है कि पृथ्वी जो है वो इस तरह से झुकी हुई है और ये जो लंब है वो इस तरह से है। तो यहाँ पे बात करें तो इसने जो कोण की बात की है तो ये कितना झुका हुआ है, यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो ये कितना झुका है, यहाँ पे अगर हम केंद्र की बात करेंगे तो ये कोण बनेगा आपका यहाँ पर इस तरह से। तो यहाँ पर जो है, या ऐसे भी बना सकते हैं इसको, ऐसे भी बना सकते हैं। तो ये वाला जो कोण बनेगा, ये जो झुकाव वाला बनेगा, ये बनेगा साढ़े तेईस डिग्री, और ये जो इधर वाला बनेगा ये बनेगा साढ़े छियासठ डिग्री। तो इस तरह से इसको कहते हैं तल से जो है पृथ्वी का कक्ष का जो है अक्ष, अक्ष से जो कोण बनता है वो साढ़े छियासठ डिग्री बनता है, और अगर झुकाव की बात करेंगे तो साढ़े तेईस, टोटल मिला के नब्बे हो जाता है। तो इस तरह से जो है इसका कोण बनते हैं। आगे बात करें, यह सौरमंडल का एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन है। इसका एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। ठीक है, उसके अगला पॉइंट है आपका, इसका विषुवतीय व्यास बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर है, जबकि ध्रुवीय व्यास जो है वो आपका बारह हजार सात सौ चौदह किलोमीटर है। जैसे ये पृथ्वी है अगर, ये पृथ्वी है तो इसका जो विषुवतीय व्यास होगा यानी कि ये वाला, ये इसकी लंबाई कितनी हो जाएगी आपकी, ये हो जाएगी ये बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर, और इधर वाली जो हो जाएगी ये खड़े वाली, ये हो जाएगी बारह हज़ार सात सौ चौदह मीटर, ठीक है, किलोमीटर सॉरी। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है आपका, यह अपने अक्ष पर पश्चिम से पूरब दिशा में 1610 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड में एक पूरा चक्कर लगाती है। तो ध्यान से पढ़ेंगे, ये कितना जो है इसका एक दिन कितने घंटों का हुआ आपका, यानी कि अगर आप दिन की बात करेंगे तो हम कहते हैं ना 24 घंटों का दिन होता है, लेकिन अगर एग्जैक्ट बात करेंगे तो दिन जो होता है वो आपका तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड का दिन होता है। इसको हम एवरेज मानते हैं 24 घंटा। तो ध्यान से देखेंगे, पृथ्वी की इस गति को घूर्णन या दैनिक गति कहते हैं और इस गति के कारण ही दिन और रात होते हैं आपके। अगले पॉइंट पे आते हैं, पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में 365 दिन 5 घंटे 48 मिनट 46 सेकंड लगते हैं। एग्जैक्टली देख लो कितने लग रहे हैं, 365 दिन 5 घंटे 48 मिनट और छियासठ सेकंड जो है वो ज़्यादा लगते हैं, लगभग 365 दिन और 6 घंटे, यानी कि 6 घंटे एक्स्ट्रा हो जाते हैं। और इसको कैसे कवर करते हैं ये अभी आगे पढ़ेंगे हम। इस समयावधि के दौरान परिक्रमा पूरी करने में पृथ्वी का माध्य वेग जो होता है लगभग 30 किलोमीटर प्रति सेकंड का होता है। पृथ्वी की इस परिक्रमा को पृथ्वी की वार्षिक गति अथवा परिक्रमण कहते हैं। पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में लगे समय को सौर वर्ष कहते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक सौर वर्ष कैलेंडर वर्ष से लगभग छः घंटा बढ़ जाता है। अभी हमने बात की थी ना कि पृथ्वी को कितना टाइम लग रहा है, 365 दिन और 6 घंटे लग रहे हैं। तो हर साल 6 घंटे क्यों बढ़ रहे हैं और इस 6 घंटे बढ़ेंगे तो इसको कहाँ एडजस्ट करेंगे, तो इसको एडजस्ट करते हैं हम लीप वर्ष में, जो चौथे साल आता है, और उस साल में 366 दिन कर दिए जाते हैं। और 366 दिन को महीने के हिसाब से देखेंगे तो फरवरी जो है वो 29 हो जाती है, फरवरी जो है 29 दिन की हो जाती है उस महीने में, उस साल में, चौथे साल में। तो उसमें हम जो है यहाँ पर देख सकते हैं आप छः घंटे एक्स्ट्रा होते हैं, यानी कि छः चौक चौबीस, तो चार साल में जो है हमारे चौबीस घंटे पूरे हो गए और चौबीस घंटे का एक दिन होता है, तो हम चौथे साल में एक दिन को बढ़ा देते हैं और हमारी प्रक्रिया फिर से शुरू हो जाती है, बराबर हो जाती है। इस कहानी को आप समझ गए? देखिए यहाँ लिखा हुआ भी है, जिसके कारण फरवरी माह में 28 के स्थान पर 29 दिन हो जाते हैं। ठीक है, आकार एवं बनावट की दृष्टि से पृथ्वी शुक्र के समान है। जल की उपस्थिति के कारण इसे नीला ग्रह कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं चंद्रमा की। तो चंद्रमा की सतह और आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान सेलेनोलॉजी कहलाता है। चंद्रमा पर धूल के मैदान को शांति सागर कहते हैं। यह चंद्रमा का पिछला भाग है जो अंधकारमय होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है यहाँ पर आपका चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर स्थित लिबनिट्ज पर्वत दस हजार छह सौ अड़सठ मीटर चंद्रमा का उच्चतम पर्वत है और आपका जो है चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है। अगला पॉइंट है, चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा लगभग 27 दिन 8 घंटे 8 घंटे में पूरी करता है और इतने ही समय में अपने अक्ष पर भी घूर्णन करता है। और यही पॉइंट आपका जो है पूछा गया था किसमें, अभी 2018 में पूछा गया था शायद ये। तो इसमें ये पूछा था आपसे कि चंद्रमा का हमें पूरा भाग क्यों नहीं दिखाई देता, पृथ्वी से हमें चंद्रमा का एक भाग ही या आधा भाग क्यों दिखाई देता है। वो वजह यही है कि उसको जो है अपने अक्ष पर घूमने में और पृथ्वी की परिक्रमा करने में दोनों में बराबर समय लगता है, तो इसलिए हमें दिखाई नहीं देता। आगे है आपका पॉइंट यहाँ पर, पृथ्वी से चंद्रमा का सत्तावन प्रतिशत भाग को देख सकते हैं, पूरा नहीं देख सकते। और चंद्रमा का व्यास जो है 3480 किलोमीटर है तथा द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का एक बटा इक्यासी है, ठीक है, यानी कि इक्यासी भाग बांट देंगे तब आपका चंद्रमा का निर्माण हो जाएगा पृथ्वी से। आगे बढ़ते हैं, अब अध्याय दो आ जाता है आपका चैप्टर नंबर टू, और अब आता है आपका ग्लोब, अक्षांश एवं देशांतर। तो इसको ध्यान से समझते हुए चलना, इंटरेस्टिंग है और इंपॉर्टेंट उससे भी ज्यादा है। <coughs> देखो अक्षांश क्या होते हैं आपके, पहले तो मैं आपको ये बता दूं, विषुवत रेखा, विषुवत वृत्त के उत्तर और दक्षिण दिशा में दिशा में स्थित किसी स्थान की कोणीय दूरी को अक्षांश कहते हैं। यह कोण पृथ्वी के केंद्र पर बनता है, इसे विषुवत वृत्त के दोनों ओर अक्षांशों से मापा जाता है। अब देखो मैं इसको चित्र के माध्यम से आपको समझा दूं। जैसे कि मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी है पूरी, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बात कर रहे हैं ये कि विषुवत वृत्त के उत्तर और दक्षिण में, विषुववृत्त कौन सा है, विषुवत, विषुवत वृत्त होता है ये आपका सबसे बीच वाली जो रेखा होती है, ठीक है। अब इसके, इसके उत्तर और दक्षिण में स्थित किसी भी स्थान की कोणीय दूरी जो होगी वो आपकी क्या कहलाएगी, वो आपकी जो है अक्षांश कहलाएगी। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर एक कोई जगह स्थित है और ये पृथ्वी का केंद्र कहाँ होगा, यहाँ होगा। अगर ये वाली रेखा और खींच देंगे तो यहाँ से जो ये कोण बनेगा इसका, तो ये वाला कोण जो है ये इसकी स्थानीय दूरी या अक्षांश कहलाएगा। मान लीजिए इसका कोण का 45 डिग्री का कोण बना है तो इस जगह की दूरी क्या कहलाएगी आपकी, 45 डिग्री अक्षांश पर वह वाला देश स्थित है, हम ये कह देंगे। मान लीजिए यहाँ पर जो है अगर भारत ही स्थित है तो भारत को क्या कह देंगे कि 45 डिग्री अक्षांश पर भारत स्थित स्थित है। तो इस तरह से जो है ये अक्षांश कोण माने जाते हैं। अब ये नीचे की तरफ भी हो सकते हैं, ऊपर की तरफ भी हो सकते हैं, कहीं पर भी हो सकते हैं जगह के हिसाब से, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, धीरे धीरे एक एक पॉइंट को लेके चलूंगा ताकि आप कंफ्यूज ना हो। इतना पॉइंट समझ में आ गया, आगे बढ़ेंगे। विषुवत वृत्त की उत्तरी भाग को उत्तरी गोलार्ध कहते हैं, दक्षिणी भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। देखिए ये पृथ्वी थी हमारी, जब हमने इसको बांट दिया दो भागों में, ये उत्तर वाला हो गया या दक्षिण वाला, तो ये क्या हो गया, उत्तरी गोलार्ध हो गया, और ये वाली जगह कौन सी हो गई आपकी, ये आपका दक्षिणी गोलार्ध हो गया। इतनी बात भी क्लियर हो गई। अब आगे बढ़ते हैं।
अगले पॉइंट पे आते हैं, विषुवत रेखा से प्रत्येक एक दशमलव पर विषुवत रेखा के समान समांतर उत्तर और दक्षिण में खींची गई रेखाएं अक्षांश रेखाएं कहलाती हैं। तो उत्तर में उत्तरी अक्षांश रेखाएं और दक्षिण में दक्षिणी अक्षांश रेखाएं। तो अब देखो मैं फिर से बता देता हूं चित्र के माध्यम से। अब ये हमारी पृथ्वी है मान लो, यहाँ पर जो है ये मध्य वाली रेखा हो गई आपकी। अब इसके ऊपर और नीचे जो रेखाएं खींची जाती हैं, मान लीजिए एक रेखा यहाँ पे खींच दी, तो दूसरी रेखा यहाँ पर खींच दी, तीसरी रेखा यहाँ पर, चौथी यहाँ पर, पांचवी यहाँ पर। अब ये जो है ये रेखाएं इधर भी हैं और पृथ्वी के उधर भी हैं, मतलब ये तो आपको टू डी में दिख रहा है ना, अगर थ्री डी में देखोगे तो ये इस तरह से गोला बनता रहता है पृथ्वी के चारों तरफ। तो ये वृत्त हैं, ये एक्चुअल में रेखा नहीं होती बल्कि वृत्त होते हैं। तो जैसे ग्लोब होता है आपका, गेंद अगर है आपके पास में तो गेंद के चारों तरफ अगर आप गोला खींचेंगे तो वो चीज़ होती है, ठीक है। ये अगर गोला है तो इसके चारों तरफ अगर आप ऐसे रेखाएं खींचते रहेंगे तो ये वाली रेखाएं, तो ये वाली रेखाएं क्या कहलाती हैं आपकी, ये आपकी कहला रही हैं अक्षांश रेखाएं, अक्षांश, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे बात करें, यदि अक्षांश समानांतरों को एक एक दशमलव के अंतराल पर, एक डिग्री के अंतराल पर खींचते हैं तो उत्तरी और दक्षिणी गोलार्धों में 89 अक्षांश समानांतर होंगे। इस प्रकार विषुवत वृत्त सहित अक्षांश समानांतरों की कुल संख्या एक सौ उनासी होगी, 179 होगी। अब यहाँ पे एक कंफ्यूजन होता है और ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका, सुपर टेट के लिए भी है, ये आने वाले एग्जाम्स में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखो इसको समझ लेते हैं वन एटी नाइन, वन सेवेंटी नाइन कैसे होती है, क्योंकि हमें ये लगता है कि अगर हमारी ये है और ये बीच वाली रेखा हो गई जो भूमध्य रेखा कहलाती है हमारी, विषुवत रेखा और भूमध्य रेखा दोनों का एक ही नाम होता है। और हम कह रहे हैं कि ऊपर की तरफ अगर हम खींचते हैं और नीचे की तरफ तो 89 खींचती हैं। हम सोच लेते हैं कि अगर हम एक डिग्री पे खींच रहे हैं तो 90 रेखाएं खिंच जाएंगी, 90 इस वाली को मिला करके खींचती हैं बीच वाली को, तो 89 इधर हो गई और 89 इधर हो गई और एक ये बचती है। तो 89 और 89 को जोड़ करके कितना बनेगा, 178 बनेगा, और 178 में एक और जोड़ देंगे तो 179 बनेगा। कई बार हमें कंफ्यूजन में हम 181 को सही आंसर लगा के आ जाते हैं जो कि गलत हो जाता है। तो ध्यान रखेंगे हमेशा इन इन रेखाओं की संख्या कितनी होती है आपकी, इन अक्षांश रेखाओं की संख्या जो होती है वो आपकी 179 होती है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है यहाँ पर आपका भूमध्य रेखा, जिसको विषुवत रेखा भी कह रहे हैं, जो बीच वाली है, उसके उत्तर में तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश को कर्क रेखा कहते हैं और दक्षिण में साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश को मकर रेखा कहते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे हम बात कर रहे थे, ये पृथ्वी है और ये आपका जो है ये विषुवत रेखा हो गई, जो बिल्कुल भूमध्य रेखा कहते हैं क्योंकि ये बिल्कुल बीच में से होके जाती है, इसका नाम इसलिए भूमध्य रेखा है। तो इसके साढ़े तेईस डिग्री ऊपर की तरफ ये अब डिग्री कैसे नापेंगे, जैसे कि ये ऊपर वाला जो सीधे वाली रेखा होती है, अब यहाँ से अगर मैं ये कर दूं तो ये वाला जो कोण बनेगा ये साढ़े तेईस डिग्री बनेगा। ठीक है, समझ में आए बात। और अगर इसको नीचे इस तरह से खींच दूं, ये वाला जो नीचे वाला कोण बनेगा ये वाला, ये आपका साढ़े तेईस डिग्री बनेगा। तो इसके बराबर में जो रेखा जा रही है और इसके बराबर में जो रेखा जा रही है, तो ऊपर वाली होगी आपकी कर्क रेखा, नीचे वाली होगी आपकी मकर रेखा। अब आप पहचान पा रहे हैं मकर रेखा किसको कहते हैं और आपका कर्क रेखा किसको कहते हैं ना, इस तरह से बनते हैं। अब ऊपर बढ़ते हैं। अब इसी तरह से भूमध्य रेखा के उत्तर में अगर साढ़े छियासठ डिग्री पे जाएंगे तो अक्षांश, तो उसको हम आर्कटिक रेखा या आर्कटिक वृत्त कहते हैं, और दक्षिण में साढ़े छियासठ पे जाएंगे तो उसको अंटार्कटिक वृत्त कहते हैं। देखो ध्यान से फिर एक बार और बताता हूं आपको, इसमें भी बता देता हूं। देखो इसमें क्या है कि अगर हम जैसे ये वाला हमारा जो है गोला है, मतलब पृथ्वी है, और ये बीच वाला जो है हमारा भूमध्य रेखा है, तो यहाँ पर तो साढ़े तेईस डिग्री पर जो है कर्क रेखा और मकर रेखा बन रही थी, और अगर साढ़े छियासठ डिग्री पे जाएंगे, यहाँ से साढ़े छियासठ डिग्री, तो ये वाली जो रेखा होगी ये आपकी रेखा हो जाएगी आपकी कौन सी, आर्कटिक वृत्त। और इसी प्रकार से नीचे जब साढ़े छियासठ डिग्री जाएंगे तो ये वाली रेखा हो जाएगी आपकी कौन सी, अंटार्कटिक वृत्त। तो ठीक है, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? एक बार ये कमेंट करके तो बता दो, कभी मैं बस ऐसे ही बोलता चला जाऊं, बताते चला जाऊं और आपके सर के ऊपर से गुजर रहा हो ऐसे ही। चलिए अब बात करते हैं देशांतर की। तो मैं आपको क्लियरली फिर शुरू से बता दूं, बिल्कुल बेसिक से, जब हमने पृथ्वी का ये चित्र बनाया है तो इन वाली रेखाओं को क्या कह रहे हैं हम, इन इन वाली रेखाओं को तो हम कह रहे थे अक्षांश, अक्षांश रेखाएं। जो खड़ी वाली रेखाएं आएंगी, खड़ी वाली रेखाओं को क्या कहेंगे, देशांतर कहेंगे, खड़ी वाली रेखाओं को। अब खड़ी वाली रेखाओं में एक बात होती है कि ये समानांतर नहीं होती, ये बिल्कुल केंद्र पे जाके मिल जाती हैं। जो ऊपर वाला केंद्र है और नीचे वाला केंद्र है, इन केंद्र बिंदु को क्या कहते हैं, ध्रुव कहते हैं। क्या कहते हैं, ध्रुव कहते हैं। समझते हुए चलना, ऊपर वाले पॉइंट को और नीचे वाले पॉइंट को ध्रुव कहते हैं, ठीक है। तो ये रेखाएं जो है इस तरह से, जैसे आपने नारियल देखा है, नारियल, तो नारियल की जो लाइंस होती हैं, या खरबूजा देखा आपने, खरबूजा, खरबूजे की जो लाइंस होती हैं वो आर पार गुजरती हैं एक दूसरे के, ठीक है, यहाँ पे तो उन्हीं रेखाओं के जैसी जो होती हैं, ये खड़े में जो रेखाएं होती हैं उन्हें हम देशांतर रेखाएं कहते हैं। और ये काल्पनिक होती हैं, ये पृथ्वी पर दिखती नहीं है, ये हमने काल्पनिक समझने के लिए बनाई है अपने, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई आपको। अब ग्रीनविच रेखा से किसी स्थान की कोणात्मक दूरी को उस स्थान का देशांतर कहते हैं। तो अब ये ग्रीनविच रेखा कौन सी है, इसके बारे में भी आगे पढ़ेंगे। तो अथवा उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को देशांतर रेखाएं कहते हैं। अभी बात की थी ना हमने ऊपर नीचे, ये तो ये ऊपर उत्तरी ध्रुव हो गया या दक्षिणी ध्रुव हो गया। अब इनको जितनी भी रेखाएं मिलाएंगी वो सारी रेखाएं क्या कहलाएंगी आपकी, वो सारी रेखाएं आपकी देशांतर रेखाएं कहलाएंगी। समझ में आ रहा है? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रेखाएं समानांतर नहीं होती तथा इनकी लंबाई बराबर होती है। इनकी लंबाई बराबर होती है इसीलिए समानांतर नहीं होती, क्योंकि अगर इनको हम जो है वृत्त के चारों तरफ कोई भी रेखा घुमाएंगे तो वो बराबर ही होंगी ना सारी की सारी, जब हम उसको केंद्र पे मिला रहे हैं। जैसे अगर हम ये वाली बात करें, इस वाली रेखाओं की, तो ये तो छोटी होती चली जाएंगी। देखो समानांतर हैं ये बराबर दोनों के बीच में, लेकिन ये छोटी होती चली जाएंगी। अगर ऊपर आके बात करेंगे तो ये सबसे छोटी हो जाएगी, यहाँ पे थोड़ी सी बड़ी है तो ये छोटी होती चली जाती हैं। लेकिन जो ये वाली रेखाएं हैं ये छोटी नहीं होती, क्योंकि ये एक दूसरे को क्रॉस कर रही होती हैं, तो ये बराबर ही रहेंगी सारी की सारी। ऊपर खड़ी वाली जो रेखाएं होती हैं ये आपकी बराबर ही रहेंगी सारी की सारी। समझ में आई बात? अब आगे देखो, देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी ध्रुवों पर न्यूनतम तथा विषुवत रेखा पर अधिकतम 111.32 होती है आपकी। अब ये दूरी वाली बात समझ लेते हैं, दूरी किसको कहते हैं। जैसे हमने ये चित्र बनाया और ये रेखाएं खींची, ये रेखाएं खींची, तो ये जितनी रेखाएं हैं इन रेखाओं के बीच की जो ये वाली दूरी है, तो ये दूरी देखो यहाँ पर तो सबसे ज़्यादा होगी बीच में, और यहाँ पर तो ख़त्म हो जाएगी, यहाँ तो ज़ीरो हो जाएगी। तो इसलिए कह रहे हैं ध्रुवों पर तो न्यूनतम हो जाएगी और बीच में सबसे ज़्यादा रहेगी भूमध्य रेखा पे। ये है इनके कहने का मतलब, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। ये टॉपिक आप बहुत अच्छे से समझा रहे हैं, जो आप समझाते हैं वो पूरी तरह से समझ में आ जाता है, कभी भूल नहीं सकते। चलिए, thank you very much Bhupendra ji, आपके फीडबैक सुन के बहुत अच्छा लगा। अब आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट है आपका यहाँ पर कि ग्रीनविच रेखा वाली देशांतर के बाईं ओर की रेखाएं जो है वो पश्चिमी देशांतर कहलाती हैं तथा दाहिनी ओर की रेखाएं जो है वो पूर्वी देशांतर कहलाती हैं। अब ये जो बीच में, पृथ्वी के सबसे बीच में जो रेखा होगी ये वाली, ये ग्रीनविच रेखा होगी। और यहाँ पर जो है बिल्कुल एक सौ, यहाँ पर जो है जीरो ही है कोण, कोण का मतलब ही नहीं बनता यहाँ तो। तो इसके लेफ्ट वाली जो जितनी रेखाएं होंगी वो क्या कहलाएंगी, पूर्वी देशांतर, सॉरी पश्चिमी देशांतर हो जाएंगी, और इधर वाली जो है, इधर वाली आपकी पूर्वी देशांतर हो जाएंगी। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। चलिए अगले पॉइंट पर आ जाते हैं। इस प्रकार ग्रीनविच रेखा के बाईं ओर, बाईं ओर की पृथ्वी पश्चिमी गोलार्ध कहलाएगी और दाईं ओर की पृथ्वी आपकी जो है, दाईं ओर का भाग जो है वो आपका क्या, पूर्वी गोलार्ध कहलाएगा। ठीक है, इतना भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> 180 डिग्री पूरब और 180 डिग्री पश्चिम देशांतर एक ही रेखा है। देखो इसको समझो, इसको भी समझा देता हूं मैं, थोड़ा सा टाइम मैं इसलिए ले रहा हूं ताकि समझ में आ जाए आपको। देखो यहाँ पे बात करें तो ये जो बीच वाली रेखा है, ये तो आगे हो आपकी कौन सी हो गई, यही आपकी ग्रीनविच रेखा। अब मैं बात करूं यहाँ पर कि एक रेखा ये वाली है, दूसरी मान लीजिए यहाँ पर एक रेखा मैं यहाँ पे खींच देता हूँ, तो ये तो किसी ना किसी कोण पे बनेगी ना। जैसे कि पृथ्वी के केंद्र से जो है एक कोण ये बना, तो अब यहाँ पर जो है कम से कम 20 डिग्री का कोण आ जाएगा, तो ये एक 20 डिग्री के कोण पर हो गई। अब अगर मैं इस यहाँ से इसको यहाँ खींच दूँ लाइन को, तो ये जो रेखा बनेगी ये वाली, ये बन जाएगी आपकी मान लीजिए 60 के डिग्री के कोण पर बन जाएगी। तो ये कोण बढ़ते जाएंगे। अब अगर मैं इसको पूरी यहाँ से यहाँ घुमा दूँ तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री नहीं हो जाएगा। अब अगर मैं इसी तरह से इसको यहाँ से यहाँ पूरा घुमा दूँ तो 180 डिग्री नहीं हो जाएगा। अब यहाँ पे जब पूरा कोण घूम गया, यहाँ से भी पूरा कोण घूम गया, तो बची कौन सी रेखा, बीच वाली बची, बीच ही वाली बची ना। तो एक ही रेखा, वो यही कह रहे हैं, देखो 180 डिग्री पूरब में खींच लो, 180 डिग्री पश्चिम में खींच लो, बीच में जो रेखा बचेगी वो आपकी एक ही रेखा है और वो दो नहीं हो सकती। तो बात समझ में आ गई इतनी? हाँ चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है आपका, गोलाकार होने के कारण पृथ्वी 24 घंटे में 360 डिग्री कोण घूम जाती है। तो ये बात तो आपको नॉर्मल सी पता ही है सबको। अतः एक देशांतर की दूरी तय करने में पृथ्वी को 4 मिनट का समय लगता है। तो देख सकते हैं इस तरह से 24 घंटे में 60 मिनट होती हैं और 360 डिग्री का कोण है आपका, तो 4 मिनट लगेगा आपको एक कोण घुमाने में। ठीक है, यानी कि आपका, मैं आपको इसको चित्र बना के समझा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर ये है और ये आपकी अक्षांश रेखा हो गई। अब यहाँ से एक डिग्री का कोण मान लीजिए ये बनता है आपका, तो पृथ्वी को इतना घूमने में इतनी इतनी जो दूरी जो है ये एक डिग्री की, इसमें 4 मिनट लग जाएंगे। अब अगर मैं बात करूं यहाँ पर जो है 90 डिग्री घूमने में कितना लगेगा, इसका न्यूमेरिकल प्रश्न भी बनता है कभी-कभी। तो इस तरह से आपसे पूछेगा कि 90 डिग्री का कोण घूमने में पृथ्वी को कितना समय लगेगा। अब बताओ 90 डिग्री घूमने में कितना समय लगेगा, तो भाई सीधी बात है, जब एक डिग्री घूमने में 4 मिनट लगा तो 90 डिग्री में कितना लग जाएगा, 90 की 4 से गुणा कर दो तो कितना हो जाएगा, नौ चौक छत्तीस, यानी कि 360 मिनट हो जाएंगे। अब 360 मिनट को घंटे में बदलोगे तो कितना हो जाएगा आपका, 6 घंटे हो जाएगा। यानी कि 90 डिग्री घूमने में कितना लग रहा है, 6 घंटे, और यहाँ पे भी 6 घंटे, यहाँ पे भी 6 घंटे, 6 घंटे और कितने हो गए पूरे छः, आपके कितने हो गए, छः चौक चौबीस हो गए, और चौबीस घंटे में आपका पूरा पृथ्वी एक चक्कर लगा देती है। सिंपल सी बात है, देखो इधर से देख लो या उधर से, हमने दोनों तरफ से सॉल्व कर दिया। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ये समझ में आ गया होगा आपको। इसी आधार पर जो है, इसी आधार पर ही किसी स्थान का समय ज्ञात किया जाता है। चलो आगे बढ़ते हैं। एक देशांतर का अंतर होने पर, एक देशांतर का अंतर होने में समय में चार मिनट का अंतर होता है। चूंकि पृथ्वी पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है, फलतः ग्रीनविच से पूरब की ओर बढ़ने पर प्रत्येक देशांतर पर समय चार मिनट बढ़ता है तथा पश्चिम की ओर जाने पर प्रत्येक देशांतर पर समय चार मिनट घटता है। देखो अब इसको भी मैं चित्र के साथ ही समझाते हुए चलूंगा आपको, ताकि आपको अच्छे से समझ आता रहे। अब देखो यहाँ पे बात करें तो जैसे मैंने बात की थी, यहाँ पर समय क्या है, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे मान लीजिए रात के बारह बजे हैं, ठीक है, रात के बारह बजे हैं यहाँ पर। तो अब बात कर रहे हैं हम जैसे जैसे इधर को घूमती जाएगी पृथ्वी, या मैं पृथ्वी तो छोड़ ही दो, जगहों की बात करते हैं, तो एक देशांतर की जब आप दूरी तय करेंगे एक डिग्री की तो चार मिनट बढ़ेगा, दो डिग्री तो पाँच, तो आपका आठ मिनट बढ़ जाएगा। अब मान लीजिए एक, एक यहाँ पर कोई जगह स्थित है यहाँ पर, अब इस जगह का टाइम निकालना है आपको, और आपको ये बता दिया कि इसका जो है ये आपका मान लीजिए तीस डिग्री के कोण पर स्थित है ये जगह, तीस डिग्री के कोण पर स्थित है ये जगह। तो अब यहाँ पर जो है क्या समय हो रहा होगा, तो देखो यहाँ पर समय कैसे निकालेंगे हम, तीस डिग्री पर है और एक डिग्री को पूरा होने में कितना टाइम लग रहा है, चार मिनट, तो तीस से चार की गुणा कर दो, तीन चौक बारह, यानी कि एक सौ बीस मिनट जो है वो आगे चल रहा है ये वाली जगह, ये वाली जगह पे पहुंचते पहुंचते एक सौ बीस मिनट बढ़ चुके हैं। तो एक सौ बीस मिनट में कितने घंटे होते हैं, दो घंटे। तो अगर यहाँ पर रात के बारह बज रहे हैं तो यहाँ पर रात के दो बज रहे होंगे, यहाँ पर टू ए एम का समय हो रहा होगा इस जगह पर। समझ, ये लॉजिक समझ में आया कुछ या नहीं आया? यस तो लिख दो कम से कम कमेंट में, ताकि मुझे पता चल जाए, वरना दोबारा समझाऊंगा फिर मैं। तो अगर इस जगह को हमें निकालना होगा टाइम, तो हमारा इस तरह से निकालते हैं, और ये कैलकुलेशन वाला प्रश्न आपके आता है एग्जाम में इस तरह से भी कि आपको जो है इतने डिग्री पर कोई जगह स्थित है तो आपको बताओ वहां पर क्या समय हो रहा होगा। तो इस तरह से निकाल लेना, उस डिग्री को चार से गुणा कर देना, क्योंकि चार मिनट लगते हैं एक डिग्री को बढ़ने में। चलिए अभी इसी तरह से मैं बात करूंगा अभी आपका कि पृथ्वी का समय कितना आगे होगा हमारा, सॉरी पृथ्वी का नहीं भारत का, पृथ्वी पर तो हम सारे देश हैं, भारत की बात करेंगे अभी। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो तो यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा की बात करें तो वॉशिंगटन डीसी में 22 अक्टूबर अठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुई एक अंतर्राष्ट्रीय गोष्ठी में, यानी कि बैठक में, लंदन के पूर्व पूरब में ग्रीनविच नामक एक स्थान पर स्थित रॉयल वेधशाला से गुजरने वाली देशांतर रेखा को प्रधान मानकर मध्याह्न माना गया और इसे ग्रीनविच मध्याह्न का नाम दे दिया गया तथा ग्रीनविच मध्याह्न को शून्य मानकर, शून्य वही होता है रात के बारह बजे को शून्य कहते हैं, क्योंकि दिन वहीं से स्टार्ट होता है ना, अगला दिन स्टार्ट हो जाता है रात के बारह बजे से, तो इसलिए हम उसको शून्य कहते हैं। तो शून्य मानकर बाकी देशांतरों की गणना की जाती है। समय का निर्धारण इसी के आधार पर किया जाता है। 180 डिग्री देशांतर से गुजरने वाली ग्रीनविच रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा भी कहा जाता है। तो जो ये ग्रीनविच रेखा है बीच वाली, ये जिसको हम कहते हैं, इसको हम ग्रीनविच भी कहते हैं और इसी को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा भी कहते हैं। और ये आपसे प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किस जगह से होकर गुजरती है, तो ग्रीनविच नामक स्थान से होकर गुजरती है। और अगर वेद वेधशाला के बारे में पूछ ले तो रॉयल वेधशाला से होकर गुजरती है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, मैं आपको टाइम निकालना भी बताऊंगा कैसे, अभी तो मैंने बताया था वैसे, लेकिन और बताऊंगा। समय जोन व मानक समय, विश्व को चौबीस, विश्व को चौबीस समय जोनों में विभाजित किया गया है। इन समय जोनों को ग्रीन, ग्रीनविच मीन टाइम व मानक समय से एक घंटे के अंतराल पर, अंतराल के आधार पर विभाजित किया गया है, अर्थात प्रत्येक जोन 15 डिग्री के बराबर होता है। तो ये तो नॉर्मल सी बात है, अभी हमने समझा था इसको 15 डिग्री के बराबर ही होगा, है ना। आपका जो है एक घंटा 15 डिग्री के बराबर ही होगा ना, क्योंकि एक मिनट जो है, एक पॉइंट जो है, एक देशांतर जो है वो एक डिग्री, वो चार मिनट के बराबर है, तो 15 डिग्री कितने बराबर हो जाएगा, पंद्रह चौका साठ, यानी कि एक घंटे के बराबर हो जाएगा साठ मिनट के। तो ये तो समझ में आ रहा है हमें, ठीक है, इतनी बात तो नॉर्मल है। आगे बढ़ते हैं, प्रत्येक देश का मानक समय ग्रीनविच टाइम से आधे घंटे के गुणक, गुणक के अंतर पर निर्धारित किया जाता है। आगे समझाता हूं और आपको। अब देखो भारत की बात करते हैं। भारत में बयासी, साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर को, देशांतर जो इलाहाबाद के निकट मिर्ज़ापुर से गुजरती है के समय को मानक समय माना जाता है। यह समय ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पाँच घंटे आगे है। अतः जब ग्रीनविच पर दोपहर के बारह बजे होंगे तो उस समय शाम के, भारत में शाम के साढ़े पाँच बजे होंगे। अब देखो इसको समझाता हूँ मैं आपको कैसे होंगे। देखो यहाँ पर जो है ये हमारा जो है पूरी पृथ्वी है और ये हमारा जो है, हमारा जो है ये ग्रीनविच रेखा है जो बीच में होती है। अब हमारा जो भारत है वो कितने डिग्री पे स्थित है, साढ़े बयासी डिग्री पर है पूर्वी देशांतर में। पूर्वी कौन सा होगा, ये वाला। पश्चिमी कौन सा होगा, ये वाला। तो हमारा भारत है पूर्वी देशांतर में कितने डिग्री पर, साढ़े बयासी डिग्री पर, यानी कि नाइन्टी डिग्री ये हो गया, ये नाइन्टी होता है। तो हमारा देश कितनी डिग्री पर है, साढ़े बयासी, बयासी, यानी कि इस जगह पर जो है हमारा देश है, इस जगह पर ये कोण गुजरता है साढ़े बयासी डिग्री का। अब मैंने आपको बताया था अब ये थोड़ी देर पहले कि एक डिग्री कितने बराबर हो रहा है, चार मिनट के बराबर हो रहा है। एक डिग्री चार मिनट के बराबर हो रहा है। तो आपको बयासी पॉइंट पाँच से चार की गुणा करनी पड़ेगी। जब आप चार की गुणा करेंगे, चार पंजे बीस, बचा दो, चार दूनी आठ और दो, आ, दस का फिर से जीरो हो गया, अब बचा एक, चार अट्ठे बत्तीस और एक तैंतीस। तो यहाँ पर तीन सौ तीस मिनट बच रहे हैं आपके पास। और अगर आप इसको जो है तीन सौ तीस मिनट को साठ से भाग देंगे, क्योंकि साठ मिनट का एक घंटा है, तो ज़ीरो से तो ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा आपका। और आपका जो है बात करेंगे तो छः पंजे तीस और फिर तीस मिनट बच गई, तो पाँच घंटे और तीस मिनट बच गए आपके पास। तो यानी कि आपका ग्रीनविच रेखा से साढ़े पाँच घंटे आगे चलता है भारत का समय। समझ में आ गई बात? ग्रीनविच रेखा से साढ़े पाँच घंटे आगे चलेगा किसका, भारत का समय। अब चाहे दिन का हो या रात का हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। अगर यहाँ पर जो है ऊपर की साइड में, यहाँ पर इस जगह पर अगर दिन के बारह बज रहे हैं तो भारत में दिन के ही साढ़े पाँच बज रहे होंगे, और अगर यहाँ पर रात के बारह बज रहे हैं तो भारत में सुबह के साढ़े पाँच बज रहे होंगे। बस इतना याद रखना, इतनी बात आपको समझ में आगे होगी I hope. अगर समझ में आ गई हो तो बता दो कमेंट करके।
अब आगे बढ़ जाते हैं, ये चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर की है मैंने आप लोगों को, आई थिंक सब समझ में आ गया होगा। अब आते हैं हम यहाँ पर कटिबंध जोन, उष्ण कटिबंध क्या होते हैं, उपोष्ण क्या होते हैं, इनको भी समझते हैं। देखो उष्ण कटिबंध की बात करें, विषुवत रेखा से 30 डिग्री उत्तर और 30 डिग्री दक्षिण का भाग, यहाँ वर्ष के दो बार, वर्ष, वर्ष में दो बार सूर्य शीर्ष पर चमकता है, इस भाग का मौसम सदैव गर्म रहता है। देखो ये आपका इस तरह से बात करें तो ये तो आ गई आपकी भूमध्य रेखा, जिसको विषुवत रेखा कहते हैं। ये दो याद रखना, विषुवत रेखा भूमध्य रेखा, यहाँ पर जो है एक ही नाम है। इससे 30 डिग्री उत्तर में, यानी कि 30 डिग्री ये ऊपर में और 30 डिग्री नीचे तक, इतना जो पृथ्वी का भाग होगा इसको हम उष्ण कटिबंध कहेंगे। और ये पूरा इतना चलेगा, ये यहाँ पर इधर को भी इधर को भी, तो ये जो बीच वाला जितना भाग हुआ पृथ्वी का, ये वाला, ये जितना भाग हुआ पृथ्वी का, ये उष्ण कटिबंध कहलाएगा आपका, ठीक है। और यहाँ पर इस बीच वाले एरिया में गर्मी जो है वो आपकी थोड़ी ज़्यादा होती है बाकी एरियो के हिसाब से, क्योंकि यहाँ पर जो है आपका साल में दो बार जो है सूर्य, सूर्य जो है बिल्कुल डायरेक्टली यहाँ से लाइट मारता है, बिल्कुल ऐसे लाइट मार रहा है, तो इसलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। अब उपोष्ण की बात करते हैं। उपोष्ण ये कह रहे हैं कि 30 डिग्री से लेकर 45 डिग्री तक उत्तर में और इसी प्रकार से आपका दक्षिण में अक्षांशों के बीच स्थित जो क्षेत्र होते हैं उनको आपका क्या कहते हैं, उपोष्ण कटिबंध कहते हैं। और कुछ महीने ताप अधिक होता है, कुछ महीने ताप जो है वो कम रहता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर इसको भी देखो, चित्र में देखते हैं, जैसे ये पृथ्वी है, ये हो गया, तो यहाँ तक तो 30 डिग्री था और यहाँ तक आपका जो है 30 डिग्री था, इसके बीच में तो आपका वो हो रहा था उष्ण कटिबंध। अब 30 से 45 डिग्री ये वाला भाग, ये वाला भाग हो गया, और इसी प्रकार से नीचे ये वाला भाग हो गया। ये जो दोनों भाग हुए, ये वाली पट्टी 30 से 45 के बीच वाली, इसको हम कहेंगे उपोष्ण कटिबंध। समझ आ रहा है? समझ में आ रहा है बिल्कुल? हाँ देखो, तो ये भाग हो गए आपके कौन से, ये हो गए आपके उपोष्ण कटिबंध। चलिए चित्र बना के इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि चित्रों से आपका दिमाग में जल्दी बैठ जाती है चीज। देखो अब आता है शीतोष्ण कटिबंध। शीतोष्ण कटिबंध क्या है, 45 से लेकर के और आपका जो है यहाँ पर 66 डिग्री, ये अरे ये मिट क्यों गया, आगे लिखा है, हाँ 66 ही है, सही लिखा है मैंने। यहाँ पर जो है ये 66 डिग्री है, 45 से लेके और 66 डिग्री तक क्या होता है, उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के बीच का क्षेत्र जो है उसको हम शीतोष्ण कटिबंध कहेंगे। और सूर्य जो है सिर के ऊपर कभी नहीं चमकता, बल्कि इसकी जो है आ, उसकी किरणें तिरछी पड़ती हैं, इसलिए यहाँ का तापमान हमेशा कम रहता है, ठंडा रहता है। तो देखो इसको भी चित्र के माध्यम से समझ लेते हैं। अब जैसे ये पृथ्वी थी हमारी, यहाँ ये विषुवत रेखा हो गई, तो यहाँ तक के भाग तो कवर हो गए हमारे 45 तक के। अब 45 से 60 तक के जो होंगे यहाँ वाले, 45 से 60 तक के ये वाले, 45 से 60 तक के ये वाले, ये वाले भाग जो हो जाएंगे हमारे, ये हो जाएंगे आपके शीतोष्ण कटिबंध, और यहाँ पर ज़्यादातर ठंड रहेगी क्योंकि यहाँ पर सूर्य कभी भी सीधी लाइट नहीं मारेगा। जैसे सूर्य यहाँ है तो तिरछी लाइट जाएगी यहाँ, टेढ़ी लाइट जाएगी यहाँ, तो टेढ़ी लाइट जाएगी, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि यहाँ पर गर्मी कम रहेगी, यहाँ पर ठंड ज़्यादा रहेगी। ठीक है, अब आ जाते हैं आगे। अब आ जाता है आपका ध्रुवीय कटिबंध, ध्रुवीय पोलर जोन। ये आपके छियासठ से लेकर नब्बे डिग्री होंगे और यहाँ पर इतनी ठंड होती है, यहाँ पर तो बर्फ़ ही नहीं हटती पूरे बारह महीने, क्योंकि यहाँ पर ये जो पृथ्वी है तो इसका ये वाला भाग और इसका ये वाला भाग, ये नीचे इतना और ऊपर ये इतना, ये जो होता है ये होते हैं आपके ध्रुवीय कटिबंध, और इसमें आपका हमेशा जो है तापमान बिल्कुल माइनस में रहेगा। यहाँ पर जो है कभी ठंड खत्म ही नहीं होती आपकी। ठीक है, चलिए आप समझ में आ गई इतनी बात, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है आपका कर्क संक्रांति। तो ये 21 जून को 21 जून को सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होता है तथा कर्क संक्रांति उसको हम कहते हैं। इस दिन उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। ठीक है, चलिए और मकर संक्रांति की बात करें तो 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर आ, लंबवत होता है, इसे मकर संक्रांति कहते हैं। इस दिन दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। देखो समझ लो इस चीज़ को ध्यान से, ये है, अरे चित्र भी गोल नहीं बन रहा, ये है गोल, अब ये तो बीच वाली रेखा हो गई, तो यहाँ पर क्या है जो कह रहे हैं वो कर्क रेखा पर, इस वाली रेखा पर जो है आपका अगर जब सूरज पड़ेगा तो उत्तरी गोलार्ध में गर्म हो जाएगा दिन, और जब ये मकर रेखा पर नीचे वाली पर जो है सूर्य पड़ रहा है सीधा, तो इस वाली रेखा पर पड़ रहा है मकर रेखा, मकर रेखा पर, तो नीचे वाले गोलार्ध में आपका तापमान ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नोट लिखा है आपका तेईस सितंबर और इक्कीस मार्च को संपूर्ण पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं। ये टाइम नोट करो आप सब लोग। उपसौर क्या कहलाता है, देखो ध्यान से पढ़ेंगे। पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा दीर्घवृत्ताकार कक्षा में करती है। जिस समय पृथ्वी सूर्य के अत्यधिक पास होती है उसे उपसौर कहते हैं। ऐसी स्थिति तीन जनवरी को होती है तथा पृथ्वी से सूर्य की दूरी चौदह पॉइंट सात जीरो करोड़ किलोमीटर होती है। इसको भी समझाता हूं मैं आपको उपसौर। अब पहले इसको भी पढ़ लेते हैं। दूसरा अपसौर क्या होता है? अपसौर वो होता है जब सूर्य, पृथ्वी जब सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है तो उसे अपसौर कहते हैं। ऐसी स्थिति चार जुलाई को होती है और ऐसी स्थिति में पृथ्वी की सूर्य के बीच की दूरी पंद्रह पॉइंट पाँच, पंद्रह पॉइंट दो एक किलोमीटर करोड़ किलोमीटर होती है। देखो इसको चित्र के माध्यम से समझते हैं। जैसे मान लीजिए ये सूर्य है बीच में, ठीक है, और पृथ्वी कैसे करेगी इसकी जो परिक्रमा करेगी, पृथ्वी करेगी ऐसे, कभी इसका ऐसे बन जाएगा कोण, कभी इसका ऐसे बन जाएगा कोण, कभी इसका ऐसे बन जाएगा कोण, ठीक है। तो इसमें क्या है कि इस तरह से जैसे ये सूर्य है और इसने इस तरह से जो है इसका घूर्णन किया, तो सबसे करीब जो पृथ्वी होगी सूर्य के वो इस पॉइंट पे हो जाएगी, तो ये जो पॉइंट है आपका, ये क्या कहला रहा है आपका? उपसौर कहला रहा है, उपसौर। और ये स्थिति कब आएगी? ये आएगी आपकी तीन जनवरी को। और जब सबसे अधिकम हो सूर्य से दूरी तो पृथ्वी इस जगह होगी, इसका मतलब तो ये दूरी सबसे ज़्यादा हो जाएगी। तो ये इसका मतलब क्या कहलाएगा आपका? ये वाला जो पॉइंट है आपका, ये अपसौर कहलाएगा। और ये स्थिति कब पैदा होगी आपकी? चार जुलाई को पैदा होगी। तो क्योंकि वो आपकी ऐसा नहीं है कि सूर्य के बिल्कुल जो है बराबर सर्कल बनेगा, ऐसे ऐसे घूम रही है पृथ्वी, ऐसे नहीं घूमती पृथ्वी, पृथ्वी ऐसे घूमती है, ठीक है। इसको जब कभी वीडियो क्लिप में देखेंगे तब और मज़ा आएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अध्याय पाँच, अध्याय पाँच क्यों लिखा है पहले तो मैं आपको यही बता दूं। अभी तो हमने दो अध्याय पढ़े थे ना, तो तीन और चार कहाँ गायब हो गए ये आप कमेंट में लिखोगे वरना बाद में। तीन और चार के जो कॉन्सेप्ट थे वो सौरमंडल से रिलेटेड थे और इन्हीं चीज़ों से, इसलिए मैंने उनको इन्हीं के अंदर खपा दिया। ये उनके सारे कॉन्सेप्ट भी एक ही जगह इकट्ठे कर दिए थे क्योंकि कॉन्सेप्ट एक साथ समझ में आ जाए। वो क्लासेस में इसलिए बांट के देते हैं क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं कि उनको डिवाइड कर करके पढ़ाते हैं वो। तो मैंने कक्षा चार, ये पार्ट नंबर चार और पार्ट नंबर तीन को फर्स्ट वाले चैप्टर में ही इंक्लूड कर दिया था, ठीक है। इसलिए हम अब हम पार्ट नंबर पाँच पे आ गए सीधा। पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, देखिए यहाँ पर बात करें तो पृथ्वी का ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसे भूमंडल कहा जाता है। दूसरी बात करें गैस की परतें जो पृथ्वी की चारों, पृथ्वी को चारों, चारों ओर से घेरती है उसे वायुमंडल कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पर क्या है, टाइम लग रहा है क्योंकि मैं आपको समझाते हुए चल रहा हूँ सारी चीज़ें। इसकी पीडीएफ आप नोट्स ले लेना व्हाट्सअप मैसेज पर करके, सारे सब्जेक्ट के ले लेना नोट्स, ताकि उसको कम समय में रिवीजन कर पाओ। एग्जाम से पहले एक दिन पहले सारी चीज़ों का रिवीजन करना नोट्स से, क्योंकि किताबें तो आप पढ़ने से रहे, किताब तो पढ़ने में कई दिन लगते हैं। तो वो नंबर आपके, आपके थंबनेल पे भी लिखा हुआ है, मैंने शुरू में भी बताया था वीडियो के, ये नंबर है आपका। इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नो, इसका स्क्रीनशॉट मार लो सब लोग, eight five three two eight five double five zero three, इस नंबर पे आपको व्हाट्सअप मैसेज करना है, वहाँ पर आपको सारे नोट्स उपलब्ध करा दिए जाएंगे, ठीक है। अभी डिस्काउंट भी कर दिया है फिफ्टी परसेंट, तो सब लोग ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है जिसे जलमंडल कहते हैं। इसमें तो कोई डाउट नहीं है, सबको पता है। जीवमंडल एक सीमित क्षेत्र है, क्षेत्र है जहां स्थल, जल तथा हवा एक साथ मिलते हैं, ठीक है। जीवमंडल उसी को कहते हैं जहां पे हम लोग रहते हैं और पेड़ पौधे होते हैं, जीव जंतु रहते हैं, सब सब लोग रहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, भूमंडल के बारे में पढ़ते हैं, क्या क्या चीज़ें होती हैं। देखो आप बहुत मेहनत से पढ़ाते हो, चलिए थैंक यू वेरी मच. देखो यह भूपर्पटी की चट्टानों तथा मिट्टी की पतली परतों का बना होता है जिसमें जीवों के लिए पोषक तत्व पाए जाते हैं। क्लियर। और आपका पृथ्वी की सतह को दो भागों में बांटा जा सकता है। बड़े स्थलीय भूभागों को महाद्वीपों के नाम से जानते हैं और बड़े जलाशयों को महासागरीय बेसिन के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं, समुद्री जल का तल सभी जगहों पर समान होता है। स्थल की ऊंचाई और समुद्र तल से मापा जाता है।
जिसे शून्य माना जाता है। समझ में आ रही है ये बात? देखो इस पॉइंट को समझो। समुद्री जल का जो तल होता है वो सभी जगह बराबर रहेगा। देखो जैसे मैं बात करूं, ये पृथ्वी की सतह है, है ना, ऐसे नहीं गोल बनाता हूं मैं इसको, ये पृथ्वी की सतह है, ठीक है। अब पानी की बात करें, मान लीजिए इस जगह जो है मैदानी इलाका है, इस जगह जो है एक पहाड़ आ गया आपका, इस जगह फिर थोड़ा सा पठार आ गया आपका, इस जगह जो है समतल आ गया, इस जगह फिर से पर्वत आ गया आपके, इस तरह से। तो तुम्हें कभी-कभी ये लग सकता है कि जो समुद्र है, जो सीधा नीचे समुद्र समुद्र है, तो समुद्र का पानी क्या पहाड़ पर यहाँ होगा? नहीं होगा। जो समुद्र का तल है वो सब जगह एक ही रहेगा। इसीलिए तो वाटर लेवल जो है जगह जगहों पर बदलता रहता है। जहाँ पर जितनी ऊंचाई हो जाती है मैदानी भाग की या ज़मीन की, वहाँ पर वाटर लेवल नीचे दिखाई देता है, क्योंकि हमें उतना ही ज़्यादा गहरा कुआँ खोदना पड़ेगा। अब अगर हम पहाड़ पे जाते हैं तो पहाड़ पर कभी भी समुद्र का जल हम नहीं पा सकते, क्योंकि पहाड़ को खोदेंगे अगर तो हज़ारों किलोमीटर खोदना पड़ जाएगा, तब जाके हम वाटर लेवल तक पहुँचेंगे। पहाड़ों पर जो पानी आता है वो मोस्टली वर्षा का पानी आता है, ठीक है। तो समुद्र तल सब जगह एक ही बराबर होता है। चलिए, विश्व का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? माउंट एवरेस्ट है, जिसकी ऊंचाई जो है समुद्र तल से 8848 मीटर है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। सर आपकी क्लास मेरी बताओ है, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं सच में। बताओ है, ये क्या समझ में नहीं आया कुछ। चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व का सबसे गहरा भाग प्रशांत महासागर का मोरियाना गर्त है, जिसकी गहराई 11022 मीटर है। महाद्वीप के बारे में पढ़ते हैं। महाद्वीप से बहुत प्रश्न आते हैं भाई, महाद्वीप को थोड़ा सीरियसली होकर पढ़ना है ना। पृथ्वी पर सात प्रमुख महाद्वीप हैं और पहला नंबर है आपका एशिया, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है और एशिया में हमारा भारत देश भी आता है, ये बात भी आपको पता होना चाहिए। चीन, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये सारे किस में आते हैं? एशिया के अंदर आते हैं। यह पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के एक तिहाई भाग में फैला है। यह महाद्वीप पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। कर्क रेखा इस महाद्वीप से होकर गुजरती है। एशिया के पश्चिम में यूराल पर्वत से पर्वत है जो जो इसे यूरोप से अलग करता है। यूरोप एवं एशिया के संयुक्त भूभाग को यूरेशिया कहते हैं। आप देखो ये प्रश्न भी आपका सीटेट में आ चुका है कि यूराल पर्वत जो है वो कौन से आ, जो है महाद्वीप को अलग करता है, तो किसको करता है? यूरोप को और एशिया को अलग करता है यूराल पर्वत। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यूरोप है आपका दूसरे नंबर का महाद्वीप। आ, एशिया में बहुत छोटा है, एशिया में नहीं दुनिया में, एशिया से, सॉरी मैं सोच रहा एशिया में कैसे हो सकता है, एशिया से बहुत छोटा है ये यूरोप जो है। यह महाद्वीप एशिया के पश्चिम में स्थित है। आर्कटिक वृत्त से, वृत्त इससे होकर गुजरता है। यह तीन तरफ से जल से घिरा है। तो इसकी एक एक लाइन आपका जो है पॉइंट बनेगा भाई, ध्यान से पढ़ लो। देखो अगर आपसे ये पूछ लिया कि ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिससे आर्कटिक वृत्त होकर गुजरता है, तो आर्कटिक वृत्त किससे गुजर रहा है? यूरोप से। या उल्टा भी पूछ सकता है आपसे, यूरोप से कौन सा वृत्त या कौन सी रेखा गुजरती है, तो कई बार आप ये ना लगा दो कि कर्क रेखा गुजरती है, कर्क रेखा एशिया से होकर गुजर रही है, और यहाँ पे यूरोप से कौन सी गुजर रही है? आर्कटिक वृत्त जो है वो यूरोप से होकर गुजर रही है, ठीक है। और तीन तरफ से जल से कौन सा कौन सा महाद्वीप घिरा हुआ है, तो तीन तरफ से जल से घिरा हुआ महाद्वीप है आपका यूरोप। तो ये आप जो है ध्यान से पढ़ते हुए चलेंगे एक एक चीज को। अगला पॉइंट है आपका अफ्रीका। एशिया के बाद विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। विषुवत वृत्त या जीरो डिग्री अक्षांश इस महाद्वीप के लगभग मध्य भाग से होकर गुजरती है। अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। यह एक ऐसा महाद्वीप है जिससे होकर कर्क, विषुवत तथा मकर तीनों रेखाएं गुजरती हैं। तो तीनों रेखाएं किससे गुजरती हैं? देखो ये कितना अच्छा प्रश्न बनेगा आपका। आपसे पूछ लेगा ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिससे तीनों रेखाएं कर्क, विषुवत और मकर रेखाएं गुजरती हैं, तो आपको याद होना चाहिए अफ्रीका महाद्वीप से गुजर रही हैं तीनों की तीनों, ठीक है। 8850 या फिर 8848। एग्जैक्टली अगर माउंट एवरेस्ट की बात करेंगे एग्जैक्टली 8848 ही है, लेकिन हम उसको लगभग में जब मानते हैं तो 8850 लगभग में माना जाता है, ठीक है। लगभग में तो इसको 8900 मीटर भी मानते हैं, लेकिन एग्जैक्टली 8848 मीटर ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सहारा का रेगिस्तान विश्व का सबसे गर्म रेगिस्तान है जो कि अफ्रीका में स्थित है। यह महाद्वीप चारों तरफ से समुद्रों और महासागरों से घिरा हुआ है। विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी अफ्रीका से होकर गुजरती है। आगे बढ़ते हैं। उत्तरी अमेरिका, ये आपका आगे ये आपका चौथे नंबर का महाद्वीप है। उत्तर अमेरिका विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। यह दक्षिण अमेरिका से एक संकरे स्थल से गुजरता, संकरे स्थल से जुड़ा है जिसे पनामा स्थल संधि कहा जाता है। यह महाद्वीप पूरी तरह से उत्तरी एवं पश्चिमी गोलार्ध से स्थित है। यह महाद्वीप तीन महासागरों से घिरा हुआ है, ठीक है। सर ये टॉपिक अच्छे से समझा दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल इंपॉर्टेंट है बहुत, ये तो मैंने शुरू में ही बता दिया आपको। <clears throat> थोड़ा सा पानी भी पी लूं मैं ज़रा, बोलते बोलते थोड़ा सा गला दुखने लगता है।
चलिए अगला जो है यहाँ पर आपका नेक्स्ट महाद्वीप है वो आपका दक्षिण अमेरिका है। दक्षिण अमेरिका का अधिकांश भाग दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। इसके पूर्व एवं पश्चिम में अटलांटिक महासागर एवं प्रशांत महासागर स्थित है और विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज इसके उत्तर से दक्षिण की ओर फैली हुई है। दक्षिण अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेज़न बहती है। देखो इसको क्या है कि इसको सारे को याद करने वाली चीज़ है, ये आपको याद रखनी पड़ेगी क्योंकि इसके लिए कोई ऐसा नहीं है कि ट्रिक लग जाएगी इसमें कोई। जो आपका अटलांटिक महासागर जहाँ स्थित है वहीं रहेगा वो, उसमें कोई ट्रिक नहीं लगेगी। तो उसको तो आपको याद रखना पड़ेगा कि अटलांटिक महासागर एवं प्रशांत महासागर कहाँ स्थित है, तो ये आपके जो है दक्षिण अमेरिका के उत्तर और पश्चिम में स्थित है, ये आपको याद ही रखना पड़ेगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। और दक्षिण अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी आपकी अमेज़न नदी आपकी दक्षिण अमेरिका में बहती है, ठीक है, यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे इसको। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। <clears throat> अगला है आपका यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया। विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है ऑस्ट्रेलिया, जो कि पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। यह चारों तरफ से महासागरों तथा समुद्रों से घिरा है। इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका यहाँ पर अंटार्कटिका। एक बहुत बड़ा महाद्वीप है जो कि दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। दक्षिणी ध्रुव इस महाद्वीप के मध्य में स्थित है। देखो तो यहाँ पर क्या होता है कि चूंकि यह दक्षिण ध्रुव क्षेत्र में स्थित है, इसलिए यह हमेशा मोटी बर्फ की परतों से ढका रहता है। आपने वो देखी होगी ना, फिल्में देखते हो आप साइंस फिक्शन, वहाँ पे बर्फ नहीं दिखाते अंटार्कटिक में, है ना। ये अंटार्कटिका महाद्वीप दिखाते हैं जब वहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ होती है, जैसे अवेंजर्स वाली फिल्में होती हैं ना, वो वहाँ पे वो ऐसी ऐसी लोकेशंस दिखाते हैं, वहाँ पे बर्फ़ में फाइटिंग चल रही होती है, तो वो जगह यही होती है यहाँ पर। यहाँ किसी भी प्रकार का स्थायी मानव निवास नहीं है, यहाँ पर मानव नहीं रहते हैं। यहाँ पर क्या दिखाते हैं वो कि कोई बर्फ़ के नीचे ज़मीन में जाकर के कोई लैब बनी हुई है, वहाँ पे कोई इलीगल रिसर्च चल रही चल रही होती है एलियंस पे, कोई बाहर का क्रीचर है उस पर चल रही होती है रिसर्च, ऐसी ऐसी चीज़ें दिखाते हैं क्योंकि वहाँ पे कोई बस्ती होती नहीं है, कोई आता जाता भी नहीं है वहाँ पे। ऐसा बहुत से देशों के शोध केंद्र यहाँ स्थित है। लो देखो अगली लाइन वही है जो मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल। यहाँ पे जो आपके शोध केंद्र मतलब वही प्रयोगशालाएं होती हैं वहाँ पे। भारत के भी शोध स्थान शोध संस्थान हैं, इनके नाम है मैत्री और दक्षिण गंगोत्री, ये आपके हैं आपके भारत के। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे हम जलमंडल के बारे में। अभी हमने बात की थी स्थलमंडल के बारे में, अब जलमंडल के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। पृथ्वी का 71% भाग जो है जल है और 29% भाग आपका स्थल है। और आपका पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का 97% भाग महासागरों में पाया जाता है। केवल 3% भाग है जो हमारे पीने के पानी, पीने का पानी जो होता है हमारा, वो केवल 3% है, बाकी 97 जो है वो खारा पानी होता है महासागरों वाला।
आगे आपका बढ़ते हैं और आगे महासागरों की बात करते हैं। महासागरीय जल हमेशा गतिमान रहता है। तरंगे, ज्वार भाटा तथा महासागरीय धाराएं महासागरीय जल की तीन प्रमुख गतिविधियां हैं, सॉरी गतियां हैं। और पांच महासागर घटते क्रम में इस तरह से हैं आपके। प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है, उससे छोटा आपका अटलांटिक महासागर है, उससे छोटा आपका हिंद महासागर है, उससे छोटा आपका दक्षिणी महासागर है, और आपका जो है फिर आपका आर्कटिक महासागर आता है। तो ये सारे क्या हैं आपके, ये आपके पांच महासागर हैं जो कि घटते क्रम में आपके लिखे गए हैं। आगे बढ़ते हैं। प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है। यह पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर फैला हुआ है। प्रशांत महासागर लगभग वृत्ताकार है। अंटा अटलांटिक महासागर अंग्रेजी शब्द के एस अक्षर से एक्स एस अक्षर के आकार का है। इसके पश्चिमी किनारे पर उत्तर, उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका है तथा पूर्वी किनारे पर यूरोप एवं अफ्रीका है। व्यापार की दृष्टि से यह सबसे व्यस्त महासागर है, यानी कि यहाँ से होकर के जो है पानी के जहाज़ गुजरते हैं जो अपना व्यापार का सामान ले जाते होंगे, लाते होंगे, इस तरह से। हिंद महासागर लगभग त्रिभुजाकार है। इसके उत्तर में एशिया, पश्चिम में अफ्रीका और पूरब में ऑस्ट्रेलिया स्थित है। आगे बढ़ते हैं। दक्षिणी महासागर आपका अंटार्कटिका महा महाद्वीप को चारों ओर से घेरता है। यह अंटार्कटिका महाद्वीप के महाद्वीप से उत्तर की ओर साठ डिग्री दक्ष दक्षिणी अक्षांश पर अक्षांश तक फैला हुआ है। अगला है आपका यहाँ पर आर्कटिक महासागर। उत्तर ध्रुव वृत्त में स्थित है तथा यह उत्तर ध्रुव के चारों ओर फैला है। यह प्रशांत महासागर से छिछले जल जल वाले एक संकरे भाग से जुड़ा है, जिसे बेरिंग जलसंधि के नाम से जाना जाता है। छिछले मतलब कम गहरे पानी में। तो यह है आपके उत्तरी अमेरिका के उत्तरी तटों और यूरेशिया से घिरा हुआ है। आगे बढ़ते हैं। अब आप बात करेंगे हम यहाँ पर वायुमंडल की। तो वायुमंडल 1600 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है आपका, यानी कि पृथ्वी से लेकर के 1600 मिल, जैसे पृथ्वी का मान लीजिए ये आधार है पृथ्वी का, तो ये पृथ्वी है, तो यहाँ से ऊपर की तरफ अगर हम देखेंगे तो इतना 1600 किलोमीटर है। 1600 किलोमीटर तक आपका जो है इस तरह से चारों ओर आपका पृथ्वी के ये वायुमंडल है आपका, ठीक है, ये वायुमंडल है। यहाँ पर आपकी गैसें पाई जाएंगी और इस वायुमंडल को आपको जो है बांटा गया है, वो परतों में बांटा गया है, तो उसको भी हम बात करेंगे <clears throat> कि किस तरह से जो है आपका कौन-कौन सी परत को क्या कहते हैं और वहाँ पर उनकी उपयोगिता क्या होती है। तो अन्य अन्य के आधार पर, सॉरी अन्य नहीं, यहाँ से पढ़ेंगे। वायुमंडल को उनके घटकों, तापमान और अन्य के आधार पर पांच परतों में बांटा गया है: क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल तथा बहिर्मंडल। अब इनको आगे पढ़ेंगे। वायुमंडल में 99% भाग ऑक्सीजन, ऑक्सीजन 78 अच्छा 99 भाग में ऑक्सीजन का आपका 78% है और आपका ऑक्सीजन जो है वो आपका 71% है।
एक मिनट, ये कैसे दे रखा है? 78 प्रतिशत ऑक्सीजन 21 प्रतिशत है तथा दूसरी गैसें आपकी कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन और इत्यादि आपका एक प्रतिशत है। यहाँ पे एक मिस्टेक है, ये आपका जो है नाइट्रोजन है, ठीक है, 78 प्रतिशत नाइट्रोजन ही होती है ना, कमेंट करके बताओ, ये मैंने शायद लिखने में गलती हो गई होगी। तो नाइट्रोजन है आपकी 78 प्रतिशत और आपका ऑक्सीजन है आपकी 21 प्रतिशत और आपकी जो दूसरी गैसें हैं कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह वो आपकी एक प्रतिशत वो होती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाइट्रोजन प्राणियों की वृद्धि के लिए आवश्यक होती है और ऊंचाई के साथ वायु का घनत्व घटता है, समुद्र तल पर यह सर्वाधिक होता है। ठीक है, जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं, इसीलिए जब हम हवाई जहाज़ में बैठ करके जाते हैं तो ऊपर जैसे हम धीरे धीरे ऊपर जाते रहते हैं ऑक्सीजन लेवल कम होता जाता है, तो हमें ऑक्सीजन मास्क दे दिए जाते हैं। और फिर जब एरोप्लेन हवाई जहाज़ जो है वो ऊपर चला जाता है वायुमंडल से, तो वहाँ पर क्या होता है कि वायुमंडल के अंदर अब तो ऑक्सीजन वहाँ पर पूरे एरोप्लेन को जो है आ, वो एयर प्रूफ होता है और उसके पूरे अंदर ही जो है ऑक्सीजन आपकी भरी होती है। अगर आपका लीक हो जाए तो फिर आपका जो है वहाँ पे आपको सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। आगे बढ़ते हैं अगले अब आता है आपका यहाँ पर अध्याय सिक्स आता है पृथ्वी के प्रमुख स्थल मंडल। पृथ्वी की सतह के टूटकर घिस जाने को अपरदन कहते हैं और अपरदन की प्रक्रिया क्रिया के द्वारा सतह नीचे हो जाती है और निक्षेपण की प्रक्रिया के द्वारा इसका फिर से निर्माण होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, पर्वत के बारे में पढ़ते हैं। यहाँ पर आपका पर्वत पृथ्वी की सतह की प्राकृतिक ऊंचाई है। पर्वत का शिखर छोटा तथा आधार चौड़ा होता है, तो ये बात तो सबको पता है। कुछ पर्वतों पर हमेशा ठंडी जमी हुई जमी रहने वाली बर्फ बर्फ की नदियां होती हैं, उन्हें हिमानी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, पृथ्वी पर्वत जो है वो तीन प्रकार के होते हैं, वलित पर्वत, भ्रशोत पर्वत और आपका ज्वालामुखी पर्वत। हिमालय तथा आल्पस वलित पर्वत हैं जिनकी सतह उबड़ खाबड़ तथा शिखर शंकु आकार होता है, यानी कि नुकीला होता है आपका। भारत की अरावली श्रृंखला विश्व की सबसे पुरानी वलित वलित पर्वत श्रृंखला है। आगे बढ़ते हैं, जब बहुत बड़ा भाग टूट जाता है तथा ऊर्ध्वाधर रूप से व्यवस्थित हो जाता है तब भ्रशोत पर्वतों का निर्माण होता है। ऊपर उठे हुए खंड को उत्खंड हार्स्ट कहते हैं तथा नीचे धसे हुए खंडों को द्रोणिका भ्रंश यानी कि ग्रोबन कहा जाता है। ज्वालामुखी पर्वत ज्वालामुखी क्रियाओं के कारण बनते हैं, यानी कि जब ज़मीन से लावा ऊपर निकलता है और वो जो मटेरियल होता है उसका लावा, उसके अंदर लावे के अंदर जो है बहुत सारे तत्व मिले होते हैं, ईंट पत्थर वगैरह, मिट्टी, कंकड़, लोहा, सबको पिघला करके वो तो एक साथ लेकर के आता है। तो जब वो ज्वालामुखी फटता है और ऊपर को निकलता है वो, और यहाँ से गिर करके मान लीजिए इधर को इधर को यहाँ पे सब इकट्ठा हो जाए वो, यहाँ पे इकट्ठा हो जाए वो, और फिर ठंडा होने के बाद इसी तरह से वो क्या बन जाएगा, इसी तरह से पहाड़ बन जाएगा वो। तो वो ये पर्वत जो बनेगा वो आपका ज्वालामुखी पर्वत कहलाएगा।
अब आगे बात करते हैं पठार की। तो पठार उठी हुई एवं सपाट भूमि होती है। यह आसपास के क्षेत्र से अधिक उठा हुआ होता है तथा इसका ऊपरी भाग मेज के समान सपाट होता है। ठीक है, पठार ऐसा ही होता है कुल मिला के, जैसे पृथ्वी का आकार अगर हम बात करें तो ये आपका पठार हो गया एक तरह से। ठीक है, तिब्बत का पठार विश्व का सबसे ऊंचा 4000 से 6000 मीटर ऊंचा पठार है। मैदान होते हैं आपके, मैदान जो है समतल भूमि के बहुत बड़े भाग होते हैं। वे सामान्यतः माध्य समुद्र तल से 200 मीटर से अधिक ऊंचे नहीं होते। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे हम यहाँ पे भारत का, यानी कि भारत के भूगोल की बात करेंगे। भारत एक बड़े बहुत बड़े भौगोलिक विस्तार वाला देश है। उत्तर में यह हिमालय के ऊंचे शिखरों से घिरा हुआ है और पश्चिम में अरब सागर, पूरब में बंगाल की खाड़ी तथा दक्षिण में हिंद महासागर भारतीय महाद्वीप के तटों से तटों पर लहराते हैं। और आगे बढ़ते हैं, भारत का क्षेत्रफल 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर है। उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक इसका विस्तार 3200 किलोमीटर है तथा पूरब पूरब में अरुणाचल प्रदेश से लेकर और पश्चिम में कच्छ तक इसका विस्तार 2900 किलोमीटर है। यानी कि इसका जो माप होगा, अगर हम बात करेंगे इस तरह से, तो इस ये वाली जो लंबाई हो जाएगी आपकी, ये आपकी 3200 किलोमीटर हो जाएगी और ये वाली जो चौड़ाई हो जाएगी ये आपकी 2900 किलोमीटर हो जाएगी। ठीक है, और कुल मिला के अगर इसका क्षेत्रफल निकालेंगे तो आपका 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर आपका इसका निकलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करें स्थिति की, तो भारत जो है वो उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। ये तो हमने शुरू में बात की थी। देखो जैसे ये है आपका, तो जब हम इसको ऐसा बांटते हैं, ऐसे नहीं, इसको हम जब भूमध्य रेखा के द्वारा बांटते हैं तो ये हमारा उत्तरी गोलार्ध है और ये हमारा दक्षिणी गोलार्ध है। तो भारत कहाँ स्थित है? भारत इस जगह स्थित है। तो भारत आपका उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। कर्क रेखा देश के मध्य से होकर गुजरती है। देखो तेईस डिग्री पे कर्क रेखा ये वाली है, तो कर्क रेखा गुजरती है भारत से होके, है ना। और दक्षिण से उत्तर की ओर भारत की मुख्य भूमि का विस्तार आ, आपका यहाँ पर देख सकते हैं आप आठ डिग्री चार मिनट और तीस सेकंड तथा यहाँ पर उत्तर है, सॉरी ये तीस नहीं है, उत्तर लिखा हुआ है, आठ डिग्री चार मिनट उत्तर तथा सैंतीस डिग्री छः मिनट, इसको हम सैंतीस पॉइंट छः डिग्री भी पढ़ सकते हैं, उत्तर अक्षांशों के बीच है आपका। ठीक है, चलिए आपका आगे बढ़ते हैं। आगे आपका यहाँ पर पश्चिम से लेकर पूरब तक भारत का विस्तार अड़सठ डिग्री से अड़सठ डिग्री पूरब से सत्तानवे डिग्री पूर्वी देशांतर तक बीच है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपसे वैसे ये वाला प्रश्न तो आपसे सीटेट के रिलेटेड का है नहीं। भौतिक विभाजन की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो हिमालय पर्वत की तीन मुख्य समानांतर श्रृंखलाओं में बांटा जाता है। सबसे उत्तर में स्थित श्रृंखला को वृत्त हिमालय या हिमाद्री कहते हैं। इसी श्रृंखला में विश्व की सबसे ऊंची शिखर है और मध्य हिमालय या हिमाचल हिमाद्री के दक्षिण में स्थित है। शिवालिक सब, सबसे दक्षिण में स्थित श्रृंखला है। तो ये तीन हो गए आपके, कौन कौन से हुए? एक तो हिमाद्री हो गया आपका, दूसरा आपका हिमा मध्य हिमालय इसको कह सकते हैं या हिमाचल कह सकते हैं, और तीसरे नंबर का हो गया आपका शिवालिक। तो ये तीन भागों में आपका हिमालय पर्वत को बांटा हुआ है आपका। आगे है आपका यहाँ पर हिमालय के दक्षिण में भारत का उत्तरी मैदान है। अगला पॉइंट है भारत के पश्चिम भाग में भारतीय मरुस्थल महामरुस्थल स्थित है। और अगला पॉइंट है उत्तरी मैदानों के दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार स्थित है, उसकी इसकी आकृति त्रिभुजाकार है। इसके उत्तर पश्चिम में अरावली श्रृंखला स्थित है। आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट है आपका पश्चिमी घाट में पश्चिम में तथा पूर्वी घाट में घाट घाट के पूरब में तटीय मैदान स्थित है। पश्चिम तटीय मैदान काफ़ी संकरे हैं, पूर्वी तटीय मैदान अपेक्षाकृत चौड़े हैं। यहाँ पूरब की ओर बहने वाली कई नदियाँ हैं। तो अगर हम इसको देखें तो <clears throat> हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी बंगाल की खाड़ी में गिरते हैं। ये नदियाँ अपने मुहाने पर उपजाऊ डेल्टा का निर्माण करती हैं। बंगाल की खाड़ी में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियों के मुहाने पर सुंदरवन डेल्टा स्थित है। आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। भारत में दो द्वीप समूह हैं। लक्षद्वीप द्वीप समूह अरब सागर में स्थित है। ये केरल के तट से कुछ दूर स्थित प्रवाल द्वीप है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह द्वीप समूह जो है वो भारत के दक्षिण पूर्व दिशा में स्थित है। ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है आपका। आगे है आपका सुनामी एक विशाल सागरीय तरंग है जो समुद्र तल पर भूकंप के कारण उत्पन्न होती है। आगे बढ़ते हैं, प्रवाल के बारे में पढ़ते हैं। प्रवाल छोटे समुद्री जंतु के कंकाल हैं जिसे पोलिप कहा जाता है। जब जीवित पोलिप मरते हैं तथा उनका कंकाल बच जाता है, अन्य पोलिप की वृद्धि इन ठोस कंकालों के ऊपर होती है जो बढ़ते बढ़ते काफ़ी ऊंचे होते जाते हैं तथा इस प्रकार प्रवाल द्वीपों का निर्माण होता है। ये समुद्र के अंदर होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला पार्ट है आपका यहाँ पर भारत जलवायु, वनस्पति तथा वन्य प्राणी। तो यहाँ पे बात करें अगर हम तो ग्रीष्म ऋतु में दिन के समय गर्म तथा शुष्क पवन बहती है जिसे लू कहते हैं। और भारत की जलवायु को मोटे तौर पर मानसूनी जलवायु कहा जाता है। मानसून शब्द अरबी भाषा का शब्द है, मौसम से लिया गया है, जिसका अर्थ है मौसम, सॉरी मौसम से लिया गया है और जिसका अर्थ है मौसम। आगे है आपका यहाँ पर भारत की स्थिति उष्णकटिबंध में होने के कारण अधिकतर वर्षा मानसूनी पवन से होती है। विश्व में सबसे अधिक वर्षा मेघालय में स्थित मौसिनराम में होती है। तो यहाँ पे ध्यान रखेंगे, जगह तो कभी नहीं पूछता, राज्य ही पूछता है आपसे। तो सबसे ज़्यादा वर्षा जो है वो मेघालय राज्य में होती है। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं, मेघालय में आपका घटपर्णी पौधा पाया जाता है जो आपका कीट भक्षी पौधा होता है, जो छोटे छोटे कीटों को फंसाकर खा जाता है। वो पढ़ा है ना हमने ईवीएस में, तो वो मेघालय में होता है और मेघालय में ही सबसे ज़्यादा वर्षा होती है आपकी।
प्राकृतिक वनस्पतियां। भारत की वनस्पतियों को पांच प्रकारों में बांटा गया है। नंबर एक है आपका उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। ये आपके उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां पर वर्षा बहुत अधिक होती है। ये इतने घने होते हैं कि सूर्य का प्रकाश भी जमीन तक नहीं पहुंच पाता। ये हमेशा हरे भरे होते हैं और इन्हें सदाबहार वन भी कहा जाता है। ये वन वर्षा वर्ष के अलग अलग समय में अपनी पत्तियां गिराते हैं। अंडमान निकोबार द्वीप समूहों, उत्तर पूर्वी राज्यों के कुछ भागों तथा पश्चिमी घाट की संकरी पट्टी में पाए जाने वाले प्रमुख वृक्ष महोगनी, एम्बोनी तथा राजवुड हैं। ये सब आपके किस में आ जाते हैं? ये उष्णकटिबंधीय वर्षावन में आ जाते हैं आपके। आगे बढ़ते हैं। ये है आपके उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन। तो हमारे देश के बहुत बड़े भाग में इस प्रकार के वन पाए जाते हैं। इन वनों को मानसूनी वन भी कहा जाता है। ये कम घने होते हैं तथा वर्ष और वर्ष के एक निश्चित समय में अपनी पत्तियां गिराते हैं। इन वनों में पाए जाने वाले महत्वपूर्ण पेड़ साल, सागौन, पीपल, नीम एवं शीशम हैं। ये मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, महाराष्ट्र के मध्य भाग, महाराष्ट्र के कुछ भागों में पाए जाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका यहाँ पर कंटीली झाड़ियाँ। इस प्रकार की वनस्पतियां देश के शुष्क भागों में पाई जाती हैं। पानी की क्षति को कम करने के लिए इन पत्तियों के बड़े बड़े कांटे होते हैं। इनके इनके महत्वपूर्ण वृक्ष हैं केक्टस, खैर, बबूल, कीकर। ये राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी घाट के पूर्वी ढालों तथा गुजरात में पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला नाम है आपका पर्वतीय वनस्पतियां। इन पेड़ों का आकार शंकुआकार होता है। ये पौधे शंकुधारी वृक्ष कहे जाते हैं। इन वनों के महत्वपूर्ण वृक्ष चीड़, चीड़, पाइन और देवदार हैं। अगला है आपका यहाँ पर मैंग्रोव वन। ये वन खारे पानी में भी रह सकते हैं। ये मुख्यतः पश्चिम बंगाल के सुंदरवन तथा अंडमान एवं निक, निकोबार के द्वीप समूहों में पाए जाते हैं। सुंदरी इस प्रकार के वनों की महत्वपूर्ण प्रजाति है। इस प्रजाति के नाम पर क्षेत्र का नाम सुंदरवन पड़ा है आपका। आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं वन्य प्राणियों की। बाघ हमारा राष्ट्रीय पशु है। गुजरात के गिर वन में एशियाई शेरों का निवास होता है। हाथी तथा एक सींग वाले गेंडे असम के जंगलों में घूमते हैं। ये आपको याद रखने पड़ेंगे कौन से जानवर किस जगह पर हैं, ये भी कई बार पूछा गया है। हाथी केरल और कर्नाटक में भी मिलते हैं। ऊंट भारत के रेगिस्तान एवं जंगली गधा कच्छ के रन में पाया जाता है। जंगली बकरी, हिम तेंदुए, तेंदुआ, भालू इत्यादि हिमालय के क्षेत्र में पाए जाते हैं आपके। और आपके प्रत्येक वर्ष हम लोग अक्टूबर के पहले सप्ताह को वन्य जीव सप्ताह के रूप में मनाए मनाते हैं। तो ये आपसे पूछा जा सकता है वन्य जीव सप्ताह जो है वो कब मनाया जाता है? अक्टूबर के पहले सप्ताह में मनाया जाता है। कुछ पक्षी जैसे कि pelican, Siberian crane, stork, flamingo और पिंटेल, बत्तख, करलियू इत्यादि प्रत्येक वर्ष सदी के मौसम सर्दी के मौसम में हमारे देश में आते हैं। साइबेरियन क्रेन साइबेरिया से दिसंबर के महीने में आते हैं तथा मार्च के आरंभ तक चले जाते हैं ये, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, अब आता है आपका कक्षा सात का हमारा पर्यावरण नाम है उसका, किसका, भूगोल की किताब का नाम है हमारा पर्यावरण। किताब ये भूगोल की है कक्षा सात की। इसमें पहला पार्ट जो है वो पर्यावरण है, तो इसके बारे में बेसिक चीज़ें हैं। किसी भी जीवित प्राणी के चारों ओर पाए जाने वाले लोग, स्थान, वस्तुएं एवं प्रकृति को पर्यावरण कहते हैं। यह प्राकृतिक एवं मानव निर्मित परिघटनाओं का मिश्रण है। प्राकृतिक प्राकृतिक पर्यावरण में पृथ्वी पर पाई जाने वाली जीवीय एवं अजीवीय दोनों परिस्थितियां सम्मिलित हैं। परितंत्र किसको कहते हैं? जीवधारियों का आपसी एवं अपने आसपास के पर्यावरण के बीच संबंध ही परितंत्र का निर्माण करता है आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है चैप्टर आपका हमारी पृथ्वी के अंदर। तो पृथ्वी की सतह की सबसे ऊपरी परत को पर्पटी कहते हैं। यह सबसे पतली होती है। यह महाद्वीपीय संहति में 35 किलोमीटर एवं समुद्री तल समुद्री सतह में केवल 5 किलोमीटर तक होती है। महाद्वीपीय संहति मुख्य रूप से सिलिका एवं एल्यूमिना जैसे खनिजों से बनती है, इसलिए इसे सीएल कहा जाता है। महासागर की पर्पटी सिलिका एवं मैग्नीशियम की बनी होती है, इसलिए इसे सीमे कहा जाता है। और पर्पटी के ठीक नीचे मेटल होती है। देखो ये पृथ्वी की सतहों के नाम याद रख लो। पहले नंबर पे आ गई आपकी पर्पटी और फिर पर्पटी के नीचे आ गई आपकी मेंटल, जो आपकी 2900 किलोमीटर तक गहरी होती है, फैला होता है, गहरा एक ही बात होती है आपकी। इसकी सबसे आंतरिक परत को क्रोड कहते हैं, जिसकी त्रिज्या लगभग 3500 किलोमीटर होती है। यह मुख्यतः निकिल और लोहे की बनी होती है तथा इसे निफे कहा, निफे यानी कि नी से आपका निकिल होता है, फे से आपका फेरस होता है। कहते हैं केंद्रीय क्रोड का तापमान एवं दाब काफी उच्च रहता है आपका। शैल और खनिज क्या होते हैं आपके, ये देखते हैं। पृथ्वी की पर्पटी अनेक प्रकार के शैलों से बनी होती है। पृथ्वी की पर्पटी बनाने वाले खनिज पदार्थ के किसी भी प्राकृतिक पिंड को शैल कहते हैं। मुख्य रूप से शैल तीन प्रकार के होते हैं। नंबर एक आग्नेय शैल, दूसरा है अवसादी शैल, तीसरा है आपका कायांतरित शैल, जिसको इंग्लिश में अगर देखेंगे इग्नियस और आपका सेडिमेंट्री और आपका कायांतरित को बोलेंगे मेटामेरिफिक आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है आपका यहाँ पर, द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस हो जाता है। इस प्रकार बने शैल को आग्नेय शैल कहते हैं। इन्हें प्राथमिक शैल भी कहते हैं। आग्नेय शैल दो प्रकार की होती हैं, अंतर्भेदी शैल एवं बहिर्भेदी शैल। अगला पॉइंट पढ़ते हैं। जब द्रवित लावा पृथ्वी की सतह पर आता है, यह तेजी से ठंडा होकर जम जाता है। इस प्रकार बने शैल को बहिर्भेदी शैल कहा जाता है। कभी-कभी द्रवित मैग्मा भूपर्पटी के अंदर गहराई में ही ठंडा हो जाता है। इस प्रकार बने शैल को अंतर्भेदी शैल कहते हैं। अगर लावा बाहर आकर ठंडा हो रहा है तो बहिर्भेदी शैल, और लावा अगर अंदर ही अंदर ही ठंडा हो जाता है तो उसको अंतर्भेदी शैल। आगे बढ़ते हैं। शैल लुढ़क कर चटक कर तथा एक दूसरे से टकराकर छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाती है। इन छोटे कणों को अवसाद कहते हैं। आगे बात करें तो एक शैल से दूसरी शैल के शैल में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को हम शैल चक्र कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, अध्याय नंबर तीन है आपका हमारी बदलती पृथ्वी। ज्वालामुखी भूपर्पटी पर एक खुला ऐसा छिद्र होता है जिससे पिघले हुए पदार्थ अचानक निकलते हैं, उसको ज्वालामुखी कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, स्थल मंडलीय प्लेटों की गति करने पर पृथ्वी की सतह पर कंपन होते हैं। ये कंपन पृथ्वी के चारों ओर गति कर गति कर सकता है। इस कंपन को आपका भूकंप कहते हैं। भूपर्पटी के नीचे वह स्थान जहां कंपन आरंभ होता है उसे उद्गम केंद्र कहलाते हैं। देखो ये पिछले साल आया था ना, ये आपका पिछले साल पूछा गया था सीटेट में ही, SST में, कि आपका जो है भूकंप का जो आरंभ स्थान होता है यानी कि उद्गम केंद्र उसको कहते हैं हम। कि आपका ये पूछा था कि भूकंप जहां से स्टार्ट होता है उस जगह को क्या कहते हैं, उस जगह को कहते हैं उद्गम केंद्र। उद्गम केंद्र के भू सतह पर उसके निकटतम निकटतम स्थान को आपका अधिकेंद्र कहते हैं। आगे है आपका भूकंप का मा, मापन एक यंत्र से किया जाता है जिसे भूकंप लेखी कहते हैं। मुख्य स्थलाकृति क्या होती है इसके बारे में पढ़ते हैं। पृथ्वी की सतह पर शैलों के टूटने टूटने से अपक्ष अपक्षय की क्रिया होती है। भूदृश्य पर जल, पवन एवं हिम जैसे विभिन्न घटकों के द्वारा पाए जाने वाले क्षय को अपरदन कहते हैं। और आपका जब नदी किसी खड़े ढाल वाले स्थान से अत्यधिक कठोर शैल या कड़े खड़े ढाल की ढाल वाली घाटी से गिरती है तो उसे जलप्रपात कहते हैं। ठीक है। जब नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है तो वह मोड़दार मार्ग मार्ग पर बहने लगती है। नदी के इन्हीं मोड़ों को विसर्प कहते हैं। देखो ये कल की क्लास में भी मैंने आपको कराया था विसर्प किसे कहते हैं। नदी के उत्थित उत्थित तटों को तटबंध कहते हैं। ये जितने पॉइंट आ रहे हैं ये सारे पॉइंट प्रीवियस पेपर में पूछे जा चुके हैं। अभी हम क्लास कर रहे थे ना कल और परसों हमने प्रीवियस पेपर की क्लास की थी SST की, ये सब आ रहे थे उसमें क्वेश्चन। तो ये सारे पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब क्वेश्चन बनते हैं इनसे। अगला पॉइंट है यहाँ पर आपका समुद्र तक पहुंचते पहुंचते नदी का प्रवाह धीमा हो जाता है तथा नदी अनेक धाराओं से विभाजित हो जाती है और जिन्हें वितरिका कहा जाता है आपका। आगे है आपका पॉइंट, यहाँ नदी इतनी धीमी हो जाती है कि यह अपने साथ लाए मलबे का निक्षेपण करते करने लगती है। प्रत्येक वितरिका अपने मुहाने का निर्माण करती है। सभी मुहानों के अवसादों के संग्रह को डेल्टा का निर्माण आ, होता है, मतलब संग्रह से डेल्टा का निर्माण होता है।
समुद्री तरंगों के कार्य। समुद्र तरंग जो होती हैं, समुद्र तरंग के अपरदन और निक्षेपण तटीय स्थलाकृतियां बनाते हैं। समुद्र तरंगें लगातार शैलों से टकराती रहती हैं, जिससे दरार विकसित होती है। समय के साथ ये बड़ी और चौड़ी हो जाती हैं। इसको समुद्री गुफा कह-, कहते हैं। इन गुफाओं के बड़े बड़े हो, बड़े होते जाने पर इन्हें, इनकी केवल छत ही बचती है और जिसे तटीय मेहराब कह, तटीय मेहराब बनते हैं। आ, लगातार अपरदन छत, छत को तोड़ भी देता है और केवल दीवारें बचती हैं। दीवार जैसी इन आ, आकृतियों को स्टैक कहते हैं। समुद्री जल के ऊपर लगभग ऊर्ध्वाधर उठे हुए ऊंचे शैलों, शैलीय तटों को समुद्र भृ-, भृगु कहते हैं। समुद्र तरंगे किनारों पर अवसाद, आ, अवसाद जमा कर समुद्रीय पुलिन का निर्माण करती हैं। देखो इसको चित्र के माध्यम से समझाता हूँ थोड़ा सा हल्का सा। यहाँ पे बात करें तो जैसे कि, आ, ये स-, जब आपका जो है एक, आ, जो आपका शैल जिसको हम कह रहे हैं वो एक तरह से पत्थर हैं एक तरह के, तो उसको क्या करती हैं ये आपके जो है लहरें पानी की उसको, आ, ध-, तोड़ती रहती हैं, धीरे धीरे दरार बनाती रहती हैं और उससे दरार जब चौड़ी होती है तो गुफा बन जाती है इस तरह से। जैसे कि ये है चट्टानें मान लीजिए, तो इस तरह से जो है आपके जो है ये गुफा बन गई आपकी यहाँ से, तो ये आपके पत्थर हैं सारे के सारे। और ये जब आपका जो है, अ, पानी और जाता रहेगा जाता रहेगा तो फिर क्या होता है कि गुफा जो है आपका, अ, ये गहरी होती जाती है और इस तरह से बन जाती है, यानी कि आपका जो है छत पतली हो जाती है। तो इस तरह से जब आपका बन जाते हैं ये आकृतियाँ तो इसको हम तटीय मेहराब का नाम दे देते हैं। और जब आखिर में क्या होता है कि ये छत भी टूट जाती है आपकी, ये छत भी टूट जाती है कई बार, जब आपका पानी ज़्यादा आता रहेगा ज़्यादा आता रहेगा तो फिर आपका ये रह जाते हैं सिर्फ इस तरह से, और ये जो है छत भी टूट जाती है, खाली हो जाता है और इसके बीच में से पानी बहने लगता है। तो ये जो दीवारें बचती हैं इन दीवारों को क्या कहते हैं, स्टैक कहते हैं। क्या कह रहे हैं, स्टैक कह रहे हैं हम ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। हिमनद के कार्य। हिमनद या हिमानी बर्फ की नदियां होती हैं। हिमनद अपने नीचे, अ, नीचे की कठोर चट्टानों से, अ, गोलाश्मी मिट्टी और पत्थरों को, अ, अपरदित करती हैं और गोलाश्मी मिट्टी एवं पत्थरों से भूदृश्य का अपरदन होता है। हिमनद गहरे गर्तों का निर्माण करते हैं। पर्वतीय क्षेत्र में बर्फ पिघलते, पिघलने से उन गर्तों में जल भर जाता है और वे सुंदर झील बन जाते हैं। हिमनद के द्वारा लाए गए पदार्थ जैसे छोटे बड़े शैल, रेत एवं, अ, तलछट मिट्टी निक्षेपित होती, होते हैं। ये निक्षेप हिमनद हिमोढ़ का निर्माण करते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब आगे है आपका पवन के कार्य।
हवा के कार्य। रेगिस्तान में पवन अपरदन एवं निक्षेपण का प्रमुख कार्य कारक है। रेगिस्तान में आप छत्रक के आकार के शैल देख सकते हैं, जिन्हें सामान्यतः छत्रक शैल कहा जाता है। तो ये प्रश्न पूछा जाता है छत्रक शैल कहाँ पाए जाते हैं, तो ये रेगिस्तान में ही बनेंगे, आपके वहीं पाए जाएंगे। पवन चलने पर यह अपने साथ रेत को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाती है। जब पवन का बहाव रुकता है तो यह रेत गिरकर छोटी पहाड़ी बनाता है और इसको बालू टिब्बा कहा जाता है। ठीक है, और जब बालू कण महीन और हल्के होते हैं तो वायु उनको उठाकर अत्यधिक दूर ले जा सकती है। जब ये बालू कण विस्तृत क्षेत्र में निक्षेपित हो जाते हैं तो इसे लोएस कहते हैं। चीन में विशाल लोएस निक्षेप पाए जाते हैं आपके। आगे बढ़ते हैं, अध्याय नंबर चार है आपका वायु। कार्बन डाइऑक्साइड जलमंडल में फैलकर पृथ्वी से विकृत ऊष्मा को पृथ्वी पर रोककर ग्रीन हाउस प्रभाव पैदा करती है, इसलिए इसे ग्रीन हाउस गैस भी कहा जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। जब कारखानों एवं कार से कार के धुएं से वायुमंडल में CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर बढ़ता है, तब इस ऊष्मा के द्वारा पृथ्वी का तापमान बढ़ता है। इसे भूमंडलीय तापमान या ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। तो अगर आपसे ये पूछा जाए ग्लोबल वार्मिंग में कौन सी गैस सबसे ज़्यादा उत्तरदायी है, तो CO2 ही सबसे ज़्यादा उत्तरदायी हो रही है यहाँ पर, है ना। अगला है आपका यहाँ पर वायुमंडल की संरचना। तो वायुमंडल हमारा जो है पांच परतों में विभाजित है। नंबर एक है आपका क्षोभ मंडल। यह परत वायुमंडल में सबसे महत्वपूर्ण परत है। इसकी औसत ऊंचाई तेरह किलोमीटर है। हम इसी मंडल में मौजूद वायु में सांस लेते हैं। मौसम की लगभग सभी घटनाएं जैसे वर्षा, कोहरा और ओला ओलावर्षण इसी परत के अंदर होते हैं, ये सारे के सारे। समताप मंडल जो होता है आपका सेकंड नंबर पे आती है। क्षोभ मंडल के ऊपर का भाग समताप मंडल कहलाता है। यह लगभग 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है। यह परत बादलों एवं मौसम संबंधी घटनाओं से लगभग मुक्त होती है। इसके फलस्वरूप यहाँ, यहाँ की परिस्थितियाँ हवाई जहाज उड़ाने के लिए आदर्श मानी जाती है। तो आपसे प्रश्न पूछ सकता है आपका जो है हवाई जहाज कौन से मंडल में उड़ते हैं, तो समताप मंडल में आपके हवाई जहाज उड़ते हैं। उसके अलावा समताप मंडल की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि इसमें ओजोन गैस की परत होती है। यह परत सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणों को हमारे यहाँ आने से रोकती है, यानी कि हमारी उससे रक्षा करती है आपकी। तो आपका ये भी ध्यान रखना पड़ेगा आपको, ओजोन परत कौन से मंडल में पाई जाती है, तो ये आपका समताप मंडल में पाई जाती है आपकी। आगे बढ़ते हैं, तीसरे नंबर पर आता है आपका मध्य मंडल। यह वायुमंडल की तीसरी परत है। यह समताप मंडल के ठीक ऊपर होती है। यह लगभग 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली है। अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाले उल्का पिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। तो ये लगभग जो है हमारे पृथ्वी को या हम कहें हमारे खुद के जीवन को बचाए रखती है। अगर ये ना हो, किसी वजह से मध्यमंडल ना हो, तो ऊपर से पत्थरों की बारिश होनी स्टार्ट हो जाएगी और हमारा जीवन बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा।
जो उल्का पिंड आसमान में उड़ते हुए हमें दिखाई देते हैं कि इधर से टूटता हुआ तारा, टूटता हुआ तारा को देख के खुश होते हैं ना हम, हम कहते हैं कि देखो तारा टूटा है, इससे विश मांग लो, दुआ मांग लो, ये कर लो वो कर लो, वो तो खैर अलग ही वे में चले जाते हैं हम लोग, लेकिन वो सारे पत्थर होते हैं, बड़े-बड़े पहाड़ होते हैं वो एक तरह से, अगर वो धरती पर डायरेक्ट आ जाए ना तो एक मोहल्ला, एक कॉलोनी सपाट ख़त्म। तो वो ये सब चीज़ें रोक के रखती हैं ये बीच में ही, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका यहाँ पर बाह्य मंडल। बाह्य वायुमंडल में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान अत्यधिक तीव्रता से बढ़ता है। आयन मंडल इस परत का एक भाग है, यह 80 से 400 किलोमीटर तक फैला है। आ, रेडियो संचार के लिए इस परत का उपयोग होता है। वास्तव में पृथ्वी से प्रसारित रेडियो तरंगे इस परत द्वारा पुनः पृथ्वी पर परावर्तित कर दी जाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब आता है आपका बहिर्मंडल। यहाँ पर लास्ट में वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत को बहिर्मंडल के नाम से जाना जाता है। यह वायु की पतली परत होती है। हल्की गैसें जैसे कि हीलियम और हाइड्रोजन यहीं से अंतरिक्ष में तैरती रहती हैं, ठीक है। अब आगे है आपका मौसम एवं जलवायु। तो सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है आपतन कहलाती है। और उसके अलावा आपतन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती जाती है, क्योंकि ऊष्मा जो है वो सबसे ज़्यादा आपकी यहीं होती है भूमध्य रेखा पे, और जैसे जैसे ध्रुवों की तरफ जाते हैं तो ठंडा होता चला जाता है मौसम, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे बात करें तो पृथ्वी की सतह पर वायु के भार द्वारा लगाया गया बल या दाब वायु दाब कहलाता है। उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु की गति को पवन कहते हैं। स्थानीय पवनें, तो व्यापारी पश्चिम, पश्चिम, व्यापारिक पश्चिमी एवं पूर्वी पवनें स्थानीय, स्थानीय पवनें कहलाती हैं और ये आपकी वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती रहती हैं। मौसमी पवनें जो होती हैं ये पवनें विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती रहती हैं। उदाहरण के लिए भारत में मानसूनी पवनें जो होती हैं। उसके अलावा स्थानीय पवनें होती हैं, ये पवनें किसी छोटे क्षेत्र में वर्ष या दिन के किसी विशेष समय में चलती हैं। उदाहरण के लिए स्थल या समुद्री समीर। आर्द्रता किसको कहते हैं? तो वायु में किसी भी समय जलवाष्प की मात्रा, मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। जब वायु में जलवाष्प की मात्रा अत्यधिक होती है उसे आर्द्र दिन कहते हैं। और आम आम शब्दों में समझो तो इसको नमी कहते हैं, जिसको नमी कहते हैं उसी को आर्द्रता कहते हैं, ठीक है। चलिए देखो, अब यहाँ पे मैं आपको यहीं पे क्लास को मैं रोक रहा हूँ क्योंकि टाइम बहुत लंबा हो गया, वीडियो भी लंबी हो गई और आपने काफ़ी आपके दिमाग में चीज़ें चली गई होंगी तो पूरा आप याद भी नहीं रख पाएंगे उसके बाद। तो यहाँ पे याद रखना, कक्षा सात का चैप्टर नंबर फाइव कल स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये आप सब लोग भी याद रखो, मैं भी याद रखूँगा। यहीं से कल आ, की वीडियो में स्टार्ट करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। चलिए वीडियो को लाइक कर दो, अभी काफ़ी लोगों ने वीडियो लाइक नहीं किया है तो सब लोग फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो प्लीज़, क्योंकि बहुत मेहनत लगी है इसमें और समझाने में तो उससे भी ज़्यादा मेहनत लग रही है, आप सब लोगों को पता ही है, है ना।
और जिन लोगों ने नोट्स नहीं लिए हैं तो अभी नोट्स ले लेना, अभी मैसेज कर देना रात को ही, ठीक है। इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज कर दो और नोट्स ले लो सभी लोग, क्योंकि अगर आपको सीटेट पास करना है कम समय में तो यही आखिरी रास्ता है आपका नोट्स लेना। और बहुत कम में दे रहे हैं अभी, बहुत ज़्यादा डिस्काउंट कर दिया है। फर्स्ट पेपर के केवल दो सौ रुपये में है, दोनों पेपर के केवल तीन सौ रुपये में है। इससे कम में तो आपकी कोई एक किताब भी नहीं आती, आपने इतनी किताबें खरीदी होंगी दस पंद्रह, तो इसमें रिस्क मत लो। नोट्स आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं, किताबों से ज़्यादा ज़रूरी हैं, क्योंकि नोट्स के अंदर कम से कम आपकी तीस किताबों का निचोड़ है, बहुत छोटा छोटा करके। तो उसमें क्या है कि आपको सारी तैयारी आपकी एकदम से हो जाएगी, सारी चीज़ें पूरी कवर हो जाएगी आपकी। चलो, किसी को कुछ पूछना है, कोई कमेंट में कुछ पूछना है तो पूछ लो, फिर उसके बाद में फिनिश करते हैं, ठीक है। कुछ पूछना है किसी को? नहीं? चलो ठीक है फिर तो वीडियो को लाइक करें और शेयर भी कर देना सब लोग, प्लीज़ शेयर करके जाना सब लोग, ठीक है। अपना स्टेटस पे, व्हाट्सएप ग्रुप में जहाँ भी कर सकते हो प्लीज़ शेयर भी करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो मिलते हैं आपको कल नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, good night.